Hello everyone, a very good evening. Am I audible and visible? Good evening everyone. कैसे हैं बेटा आप सभी? क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है और मेरी प्यारी शक्ल दिखाई दे रही है कि नहीं? हाँ जी, a very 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 good evening to all of you. Good evening everyone. I am good, how are you guys? कैसे हो? और मैं पेन रख के कहीं भूल गई हूँ, वाह मेरे को आजकल भूलने की बीमारी हो गई। ओह मिल गया फाइनली। चलो जी, सो सभी को गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। आई होप आप सभी लोग मजे में हैं, बढ़िया हैं, एक नंबर हैं। तो फटाफट से आप लोग मुझे बता दीजिए, am I properly audible and visible? Okay ji, very nice very nice, thank you so much. Night routine वाला वीडियो लाइए, बिल्कुल कल या परसों में आ, आपको नाइट रूटीन वाला वीडियो डेफिनेटली मिल जाएगा। आज की क्लास बच्चों class 10th के इतिहास में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है। और मुझे नहीं लगता कि अभी तक ऐसी क्लास पूरे यूट्यूब पर हुई है। हाँ, समरी जरूर हुई होगी, पूरे यूट्यूब में कहीं ना कहीं इसकी समरी जरूर हुई होगी कि चलो आज class 10th की सारी कविताओं की बच्चों को समरी दे देते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि अभी तक इस सेशन में ऐसा कुछ यूट्यूब पर हुआ है कि class 10th की सारी की सारी कविताएं आपको लाइन बाय लाइन एक ही वीडियो में मिल रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा हुआ है अभी तक, बट आज होने जा रहा है। आज मैं आपको खाली समरी नहीं दूंगी, आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैम ने थंबनेल पे कुछ और लिखा है और मैम अंदर आपको कुछ और दे देगी, ठीक है, कि मैम तो 10-10 मिनट में समरी कराकर हमें छुट्टी देगी। नहीं, ऐसा नहीं है। आज चाहे जितनी देर लग जाए, चाहे क्या मतलब यार खत्म कर दूंगी 1.5 घंटे में, ठीक है। अपन सारी Poems class 10th में 10 कविताएं हैं, सारी पोम हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर लिस्ट दिख रही होगी मेरी आ, फोटो के पीछे, है ना जी। तो मैं सारी Poems आपको लाइन बाय लाइन समझाने वाली हूँ दोबारा, ताकि जब भी किसी बच्चे को जरूरत पड़े तो उसे एक एक कविता करके अगर सर्च करने का टाइम नहीं है तो वो बच्चा आराम से इस पूरी क्लास को देख सकता है और उसे सारी की सारी Poems line by line detail में समझ आ जाएगी। ठीक है जी, बढ़िया।
ओके जी। सो, फटाफट से एक बार ही आ जाओ क्लास को बेटा जी लाइक और शेयर कर दो। लाइक मुझे बिल्कुल नहीं दिख रहे हैं। मैं नहीं चाहती हूँ कि आज की क्लास किसी भी बच्चे के लिए मिस हो क्योंकि आज की क्लास class 10th के लिए बहुत ज्यादा ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, शायद आपको खुद को एहसास है कि कितनी इंपॉर्टेंट क्लास है, तभी आप लोग क्लास में आए हैं। अगर आपको एहसास नहीं होता तो आप लोग क्लास में नहीं आते। ठीक है, तो सारे बच्चे आ जाइए, कमेंट सेक्शन में स्पैम कर दीजिए ma'am we can do it, और हम लोग इस पॉजिटिविटी के साथ बेटा क्लास को शुरू करते हैं। ठीक है, चलिए जल्दी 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 आ जाओ। ऑल्सो मुझे आपसे बात करनी है क्लास के टाइमिंग को लेकर, जो मैं एंड में करूंगी। अभी मुझे क्लास का टाइम वेस्ट नहीं करना, हमें वेट कर रही हूँ एक दो मिनट ताकि सभी बच्चे एकत्रित हो जाएं। बट क्लास के टाइमिंग को लेकर मैं आपसे क्लास के अंत में बात करूंगी। मैं चाहती हूँ आप सारे बच्चे क्लास के अंत तक रुके। क्यों रुके? क्योंकि ऑब्वियसली मेरा सोर्स ऑफ एनर्जी तो आप लोग ही हो, है ना। आपको तो फिर भी दस पोम समझनी है, मेरे को दस पोम खड़े होकर यहाँ पे समझानी है। मैं काफी डर, मतलब डर क्या हिचक भी रही थी कि मैंने कहा यार मैं थकी भी होंगी रात को नौ बजे इतना काम करके, फिर मैं बच्चों को दस पोम समझाने की क्या हिम्मत रख पाऊंगी। फिर मेरे को लगा कि यार अब नहीं करूंगी तो कब करूंगी, बच्चों के Pre-Boards आ गए हैं, है ना। तो चलो बेटा शुरू करें, शुरू करें। मैं आपको शुरू करने से पहले ये बता दूं कि ये जो आपको पीछे लिस्ट दिख रही है class 10th की सारी Poems आज हम करने वाले हैं। ये मैंने एक एक पोम डिटेल में भी कर, आज भी मैं डिटेल में कराऊंगी, समरी नहीं दूंगी, खाली लाइन बाय लाइन कराऊंगी। पर पोएटिक डिवाइसेस हो गए, क्वेश्चन आंसर हो गए, सब मैंने आपको करा रखा है। telegram पर पीडीएफ है, अगर किसी बच्चे को स्पेसिफिकली किसी पोम के पोएटिक डिवाइस देखने हैं तो वो अलग से भी मेरी playlist में जाके चेक कर सकता है। एक एक पोम मैंने अलग अलग वीडियो भी बना रखी है जिसमें क्वेश्चन आंसर playlist मैंने कर रखा है और क्वेश्चन आंसर्स telegram पे अवेलेबल कर रखे हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक है, आप लोग चेक कर सकते हो। आज की इस क्लास में मैं आपको सारी कविताओं का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देने वाली हूँ, जो class 10th की हमारी सारी की सारी कविताएं हैं। ठीक है, पिछले काफी टाइम से मैं आपको फ्री बैचेस में पढ़ा रही हूँ एंड आज हम लोग ये क्लास करने वाले हैं। चलिए तो शुरू करते हैं हम क्लास को। मेरे को एक बारी बस ये बता दो, कितने ऐसे बच्चे हैं जो आज की क्लास के लिए सुपर डुपर एक्साइटेड हैं कि यस मैम हम तो बिल्कुल अंत तक रुकने वाले हैं आज की क्लास के लिए। बस मुझे ये जानना है बेटा, मैं क्लास इलेवेंथ all Poems करा चुकी हूँ ऑलरेडी, लिंक ओ ऑलरेडी वीडियो है चैनल पे। हाँ जी,
चलो हो गया चल।
जल्दी बताओ यार। आदर्श बेटा कियारा कहाँ थी, इतने दिनों से कियारा को क्या हुआ था, ये आप कियारा से क्लास के बाद में भी पूछ लेना मेरी जान, ठीक है। अभी पहले तान्या मैम यहाँ हैं, तान्या मैम आपको टेन Poems कराने वाली हैं, तो अभी आप तान्या मैम पर ध्यान दो, ठीक है। कियारा को क्या हुआ है वो बाद में पूछ लेना। चलो शुरू करते हैं भाई इसी एनर्जी के साथ। प्लीज क्लास को लाइक और शेयर करते रहना तो मुझे काफी अच्छा लगेगा। तो सबसे पहली पोम है बेटा जी हमारी dust of snow. जो बच्चे पहली बार क्लास को देख रहे हैं, मैं चाहती हूँ आप लोग रुकिए, क्लास को अनुभव करिए, आपको कैसा फील हो रहा है और फिर आप जज करो, ठीक है। सो, सबसे पहली पोम है बेटा हमारी dust of snow. Dust of snow जो कविता है वो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी हुई है। जो चीजें आपके बोर्ड एग्जाम के लिए जरूरी है मैं आपको वही बताती हुई चलूंगी, फालतू में आपका टाइम मैं वेस्ट नहीं करूंगी, ठीक है। ना इतना टाइम बच्चों मेरे पास है, ना इतना टाइम आपके पास है कि आप लोग वेस्ट करो। तो मैं केवल आपको चीजें बताऊंगी कट टू कट जो जरूरी है आपके लिए। मैं बिल्कुल टाइम पास नहीं करूंगी कि इधर उधर तुम्हें घुमा रही हूँ, ठीक है। सो, सबसे पहले dust of snow लिखी किसने है ये याद कर लो, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखी है। dust of snow हमारी बहुत ही ज्यादा सिंपल सी, बहुत ही ज्यादा प्यारी सी हमारी पोम है। आप लोग एक डायरी और एक नोटबुक, ओ नोटबुक और एक पेन लेकर बैठ जाइए, ताकि जो शॉर्ट शॉर्ट नोट्स मैं आपको दे रही हूँ वो शॉर्ट शॉर्ट नोट्स मेरी जान आप लोग लिखते जाओ, ठीक है। ऑल राइट, अब ये जो dust of snow पोम है ना बच्चों, दिखने में भले ही छोटी है, इट्स लाइक छोटा पैकेट बड़ा धमाका, ठीक है। दिखने में भले ही बच्चों ये जो कविता है ये नुन्नू सी है, छोटू सी है, बट, बट इसका जो मीनिंग है, जो मैसेज है वो बहुत ज्यादा डीप है। पोएट यहाँ पर एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे एक छोटी सी एक्ट, छोटी सी एक्ट मतलब किसी के ऊपर बर्फ गिर जाना, तो कैसे ये जो छोटी सी एक्ट है ये किसी की लाइफ में बहुत ज्यादा बड़ा इंपैक्ट क्रिएट कर सकती है। ये मैसेज हमें यहाँ पर जो हमारे पोएट है वो देना चाह रहे हैं। अब सबसे पहले शुरू करते हैं। लिखा हुआ है the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. अब यहाँ पर बेटा शूक का मतलब क्या होता है? शूक का मतलब होता है धक्का, ठीक है। हेमलॉक ट्री एक जहरीला पौधा होता है, एक पॉइजनस ट्री को बोला जाता है। dust of snow क्यों बोला गया है? क्योंकि जो स्नो है ना वो बड़ी छोटी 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 टुकड़ों में, फाइन पार्टिकल्स ऑफ स्नो को बोला गया है। अब यहाँ पर बेटा क्या हो रहा है कि पोएट का ना मूड बहुत ज्यादा खराब है और वो इस तरीके से वॉक कर रहे हैं। जैसे आपको साइड में दिख रहा है ना एक इंसान, वो चले जा रहा है भाई, उसका मूड बहुत ज्यादा खराब है, उसे किसी से बात नहीं करनी। अब जो वातावरण है वो पूरा तरफ स्नो ही स्नो हो रखा है, ठीक है, स्नो ही स्नो हो रखा है। So the poet was walking under a hemlock tree. और क्या होता है, वॉक करते करते वो हेमलॉक ट्री के नीचे आ जाता है। अब हेमलॉक ट्री एक जहरीला पौधा है, एक पॉइजनस ट्री है, ठीक है, उसके नीचे आ जाता है। विंटर सीजन होता है, बर्फ पड़ रखी होती है, एंड ही वाज वेरी सैड। अब इतने में ही बच्चों क्या होता है, जैसे ही मान लो ये पेड़ है, ठीक है, पेड़ की टहनी है, इस पे आकर ना एक क्रो बैठ जाता है। क्रो क्या होता है, कौवा। तो एक कौवा इस पर आकर बैठ जाता है। अब आप ये तो मानते हो ना, आप ये इमेजिन कर सकते हो कि अगर एक कौवा आकर बैठ रहा है तो मूवमेंट होगी, होगी कि बच्चों नहीं होगी? जल्दी से बताइए मुझे इन द कमेंट सेक्शन। होगी ना, होगी कि नहीं? मूवमेंट होगी, हिलेगा ना पेड़, टहनी हिलेगी ना, राइट? अब भाई वो मूवमेंट होगी तो जो ऊपर स्नो है वो थोड़ी सी नीचे गिरेगी। तो यही हुआ, जैसे ही क्रो आके बैठा, हल्की सी टहनी हिली और जो इसके ऊपर स्नो थी उसके कुछ पार्टिकल्स नीचे जो हमारा पोएट खड़ा था उसके ऊपर गिर गए। ठीक है, समझ में आया? तो यही यहाँ पर लिखा है द वे अ क्रो, कि जिस तरीके से एक कौवे ने धक्का दिया, किसको धक्का दिया? dust of snow को। डस्ट ऑफ डस्ट मतलब धूल नहीं है, डस्ट मतलब स्नो पार्टिकल्स बड़े छोटे छोटे से, ठीक है। तो उसने स्नो पार्टिकल्स गिराए, कहां से गिराए? एक हेमलॉक ट्री से गिराए। ठीक, अब आगे क्या हुआ, let's see. Has given my heart a change of mood and saved some part of the day I had rued. Rued का मतलब क्या होता है? Rued का मतलब होता है held in regret. ठीक है, तो बोला गया है कि जैसे ही dust of snow हमारे कवि पे गिरती है, जैसे ही dust of snow हमारे पोएट पर गिरती है, उसका जो मूड है वो चेंज हो जाता है। पहले उसका मूड था बैड, अब उसका मूड किसमें, अच्छे में बदल जाता है। जो उसकी फीलिंग्स ऑफ सैडनेस है वो सारी की सारी चली जाती हैं और अब वो सोचता है कि यार मैंने मेरा आधा दिन तो बर्बाद कर ही दिया, बट अब जो मेरा रिमेनिंग डे है ना वो सैडनेस से बच जाएगा। सो यहाँ पर यही लिखा है कि उस पूरी क्रिया से, उस पूरी प्रोसेस से मेरे दिल में एक चेंज आया, मेरा जो मूड है वो चेंज हुआ और मेरे दिन का कुछ पार्ट सेव हो गया। कौन से दिन का? वो दिन का पार्ट जो मैं रिग्रेट में बिता रहा था। यानी कि जब भी हमारा मूड खराब होता है, आप मानोगे ना, हम कोने में पड़े रहते हैं। यस और नो? यस और नो? बताओ जल्दी जल्दी। पड़े रहते हैं ना। तो पोएट भी यही बोल रहा है कि यार हमारे पास ये तो पावर नहीं है कि हम अपने मूड को खराब होने से बचा लें, हम ऐसा नहीं कर सकते, हमारा मूड किसी भी बात से खराब हो सकता है, पर इस नेचर में इतनी ब्यूटीफुल चीजें हैं, इस नेचर में इतनी पावर है कि ये हमारे मूड को ठीक कर सकता है। तो अभी अगर मेरा मूड ठीक नहीं होता, मैं मेरा पूरा दिन यूं ही बर्बाद कर देता, क्या ये दिन लौट के आ पाता? हाँ बच्चों, आज 6 नवंबर 2023 कभी जिंदगी में लौट के आ पाएगा? यस और नो?
हाँ जी, आ पाएगा कि नहीं आ पाएगा? नहीं आ पाएगा, नहीं आ पाएगा ना, है ना। एक एक बारी जो दिन चला गया, कहाँ से लाओगे उसको? नहीं आएगा बच्चू, राइट। तो वैसे ही यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि भाई जो मेरा पार्ट, जो मेरा दिन यू नो खराब होने वाला था, वो अब आधा दिन मेरा सेव हो गया है, आधा दिन मेरा बच गया है। अब यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है कि क्रो, कौवा और हेमलॉक ट्री, है ना, जहरीला पेड़, दोनों ही नेगेटिव चीजें हैं, दोनों ही क्या है, नकारात्मक चीजें हैं, दोनों ही क्या है, नेगेटिव हैं। अच्छा, घर में जब कौवा आता है मम्मी क्या बोलती है, सच सच बताना, अरे हटा दे यार, अपशगुन होता है, मेहमान आएंगे। मेरे घर पे तो यही बोला जाता था, अरे कौवा बोल रहा है हटाओ हटाओ, मेहमान आने वाले, मतलब उसे अनलकी माना जाता है किसी तरीके से। तो ये दोनों ही नेगेटिव चीजें हमारे कवि ने यूज क्यों करी, पोएट ने यूज क्यों करी? वो तो कोई खूबसूरत से पेड़ का भी इस्तेमाल कर सकते थे, उन्होंने बेटा यूज करी अपना सैड फेस दिखाने के लिए कि भाई मैं बहुत ज्यादा सैड हूं, मैं बहुत ज्यादा उदास हूं, ठीक है। नेगेटिव मूड दिखाने के लिए उन्होंने नेगेटिव चीजों का यूज किया कि जिन चीजों को सब अपशगुन बोलते हैं उन्हीं चीजों की वजह से पोएट का मूड ठीक हुआ। कौवे ने ही क्या करा, कौवे ने ही हमारे पोएट का मेरी जान मूड ठीक कर दिया, ठीक है। समझ में आया? मैं दोबारा बोल रही हूँ, मैंने इसकी पोएटिक डिवाइसेस, क्वेश्चन आंसर सब प्लेलिस्ट में एक अलग अलग लेक्चर्स में करा रखा है कि dust of snow का अलग, फायर एंड आइस का अलग टाइप, तो आपको अगर वो करना है वहां से कर सकते हो। आज की क्लास में मैं आपको सारी Poems इकट्ठे कराने वाली हूँ लाइन बाय लाइन। ये पोएम सभी को समझ में आए, यस और नो? बड़ी छोटू सी है बट बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज देती है। अब हमारे एक बच्चे हमें बोल रहे हैं मैम आप भी शुरू से कराओगे, सारे लोग शुरू से। बेटा देखो मेरी टेक्निक सबसे अलग होती है, ठीक है ना, मैं शुरू से कराऊंगी ना मैं एंड से कराऊंगी। तो मैम करोगे क्या, एक पोम स्टार्टिंग से पकड़ेंगे, एक पोम एंड से पकड़ेंगे। समझ में आ रहा है? अभी ये करी, इसके बाद हम फायर एंड आइस नहीं करेंगे, इसके बाद जाएंगे लास्ट पे, करेंगे फॉर एन ग्रेगरी, ठीक है। तो हम इस तरीके से पढ़ने वाले हैं कि आगे से भी कंप्लीट होती जाएगी, नीचे से भी कंप्लीट होती जाएगी, ठीक है। और मुझे हर पोम के बाद ये सुनना है कि यस मैम समझ में आ गया, ठीक है, क्योंकि तुम ही लोग मेरा सोर्स ऑफ एनर्जी हो। जब तक तुम हाई एनर्जी में रहोगे मैं भी रहूंगी, ठीक है। और अभी भी कुछ बच्चों ने क्लास को लाइक और शेयर नहीं करा है मेरी जान, फटाफट से आप बच्चे क्लास को लाइक और शेयर, तो यार इतना तो यार तुम लोग कर ही सकते हो, इतना भी नहीं करोगे क्या अपनी टीचर के लिए? हाँ, ये ये बहुत बड़ी बात मैंने बोल दी क्या करने के लिए तुम लोगों को? एक सेकेंड देना बस मेरे को।
Just one second, I need just one second. हम्म, ठीक है, कूल है, चलो। <coughs> ओके, समझ आ गया। आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ने के लिए भैया हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सबसे नीचे जाना पड़ेगा। ठीक है, सबसे नीचे हम लोग जाएँगे और एकदम लास्ट पोम को अब हम पढ़ेंगे। और लास्ट पोम बेटा हमारी कौन सी है? लास्ट पोम है हमारी फॉर एन ग्रेगरी। ठीक है, अब हम इस पोम को पढ़ेंगे। अब इस पोम में क्या है, ये पोम किसने लिखी है सबसे पहले ये याद रखो। ठीक है, डब्ल्यू बी यीट्स ने इस पोम को लिखा है। किसने लिखा है? डब्ल्यू बी यीट्स ने इस पोम को लिखा है। Ma'am I got 98 in English in my board in class 10 because of you. Thank you so much बेटा, थैंक यू। ठीक है, अब डब्ल्यू बी यीट्स ने इस कविता को लिखा है और इसमें क्या कर रहे हैं डब्ल्यू बी यीट्स, एक अपनी सहेली के साथ कॉन्वर्जेशन करने की कोशिश कर रहे हैं। उसको बोल रहे हैं भाई कोई तुझे सच्चा प्यार नहीं कर सकता। आजकल बहुत फेमस रहता है ना ये सच्चा प्यार, है ना, राइट और रॉन्ग? क्या तुम्हें कभी किसी से प्यार हुआ? ये लो, मैंने बस इतना बोला ही था और मनोज शर्मा कमेंट कर रहे हैं मेरा बाबू। अरे भैया नस काट दो मेरी। बेटा ठाकुर फैमिली व्लॉग, मैं यही बता रही हूँ बच्चे कि अगर आपको पोएटिक डिवाइसेस करने हैं, मैंने हर एक चैप्टर, हर एक कविता का अलग-अलग पोएटिक डिवाइसेस बताया हुआ है डिटेल में, प्लीज आप उन्हें देख लो। ठीक है बेटा, <clears throat> सारा सिलेबस मैंने करा रखा है आपको, प्लीज आप एक बार क्वेश्चन आंसर्स तक करा रखें। हाँ, तो कुछ बच्चे बोल रहे हैं हुआ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं नहीं हुआ। तो डब्ल्यू बी यीट्स क्या बोल रहे हैं कि भाई हो ही नहीं सकता। वो बोल रहे हैं आजकल की दुनिया ऐसी है कि वो तुम्हें सिर्फ तुम्हारे लुक्स के लिए प्यार करेंगे, तुम्हें, अ, और किसी चीज़ के लिए प्यार नहीं करेंगे। ठीक है, और वो किससे बात कर रहे हैं, जो हमारी पोम में नाम है ना एन ग्रेगरी, इससे बात कर रहे हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है। वो बोल रहे हैं कि भाई इट इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, बिल्कुल इम्पॉसिबल है कि आपकी लाइफ में आप किसी ऐसे इंसान को ढूंढ लो जो आपको प्यार करे, who loves you truly. Truly का मतलब क्या है, for your qualities and not for your what, beauty, है ना, कि आपको लुक्स के लिए नहीं, आप अंदर से कैसे हो, दिल से कैसे हो, उसके लिए आपको प्यार करे। तो वो बोलते हैं कि केवल और केवल एक भगवान ही है जो हमें हमारे ट्रू सेल्फ के लिए प्यार करते हैं, बाकी सब हमें हमारे लुक्स के लिए प्यार करते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है मैम, आपके नोट्स बहुत अच्छे हैं, मेरे टीचर ने आपके नोट्स के आंसर की वजह से मेरी बहुत तारीफ करी। So beautiful, so elegant, looking like a wow. Wow, क्या बात है कशिश भारती, मजा आ गया आपके कमेंट देख के, थैंक यू सो मच। चलो, सो यहाँ पर बेटा हमारी जो कविता है वो शुरू हो रही है, ध्यान से सुनिएगा।
Never shall a young man thrown into despair by those great honey colored rampants at your ear love you for yourself alone and not for your yellow hair. तो यहाँ पे डब्ल्यू बी ईट्स एंड ग्रेगरी अपनी दोस्त को बोल रहे हैं कि देखो, कभी भी अगर कोई यंग मैन है ना सैड हो जाए, डेस्पेयर मतलब उदास हो जाए, सैड हो जाए, क्यों होगा वो sad? Because of your rejection, क्योंकि तुम उसको रिजेक्ट कर दो, ठीक है, और वो सैड हो जाए, तो तुम बिल्कुल भी उसकी बातों में मत आना। ये मत समझना कि वो तुम्हारे रिजेक्ट करने की वजह से सैड हो रहा है, ठीक है, समझ में आया? क्योंकि उसे तुम्हारे क्या पसंद है, हनी कलर्ड, के ये जो येलो कलर के तुम्हारे रैम्पट्स किसको बोला गया है, बालों को। यहाँ पे रैम्पट्स किससे बोला गया है, हेयर को। रैम्पेट का मतलब क्या होता है, आपने कोई किला देखा है, किला, उसके बाहरी साइड पे वॉल होती है उसको प्रोटेक्ट करके रखने के लिए, किले को बचा कर रखने के लिए वॉल होती है कि नहीं होती? मान लो ये किला है यहाँ पर, मान लो भाई ये किला है, अब इसके आसपास क्या होगा, वॉल होगा, तो इसे क्या बोलते हैं, रैम्पट्स। तो वैसे ही उन्होंने क्या बोला है, बालों को रैम्पट्स बोला है। क्यों? क्योंकि ये बाल हमारे ऐसे कान पर आते हैं ना, तो ऐसा लगता है कि कान को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या बोला गया है, रैम्पट्स। तो वो बोल रहे हैं कि ये जो तुम्हारे हनी कलर्ड, हनी कलर्ड का मतलब क्या है यहाँ पर, येलो कलर के ये जो तुम्हारे हेयर्स है ना, लोगों को इन्हें देखकर तुमसे प्यार हुआ होगा, ठीक है, ना कि तुम्हारे से, यानी कि ना कि तुम्हारी क्वालिटीज से। तो तुम कभी भी सैड मत फील करना कि ओ बेचारा देखो मैंने उसे रिजेक्ट कर दिया तो इसलिए वो सैड होकर बैठा है। इतना समझ में आया गाइस? प्लीज टेल मी फटाफट से अगर आपको इतना क्लियर है। जितने बच्चे मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं आज, बेटा मैं आपको दोबारा बता रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में Playlist है class 10th की। class 10th की एक एक कविता मैंने अलग अलग करा रखी है और वो उसमें डिटेल में क्वेश्चन आंसर और पोएटिक डिवाइस और समरी और सब है। ये एक Revision क्लास है जिसमें मैं सारी कविता आपको लाइन बाय लाइन दोबारा कराने वाली हूँ। इसमें आपको पोएटिक डिवाइस या क्वेश्चन आंसर्स नहीं कराऊँगी क्योंकि ऑलरेडी करा चुकी हूँ, ठीक है। तो आप प्लीज उस क्लास को एक बार ही आप लोग रेफर कर सकते हो, ओके, ठीक है। चलो, सो आई होप कि this stanza is absolutely clear. I hope कि ये स्टैंजा आपको बिल्कुल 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 क्लियर है। सो अगेन मैं आपको एक बारी बता देती हूँ कि यहाँ पर क्या बात हो रही है, ठीक है।
बात हो रही है, पोएट बोलते हैं एन ग्रेगरी को कि अगर तुम रिजेक्ट कर दो किसी यंग पर्सन को तो ऑब्वियसली उसे डिसअपॉइंटेड होगा। अब आप किसी को जाके प्रपोज करते हो, है ना, और आपको कोई रिजेक्ट कर दे तो आपको ऑब्वियसली सैड फील होगा, डिसअपॉइंटेड फील होगा। यही बात डब्ल्यू बी ईट्स भी एन को बोल रहे हैं, बट वो बोल रहे हैं तुम उसके बहकावे में मत आना, it does not mean that he truly loves you. इसका मतलब ये नहीं है कि अगर वो सैड है तो वो तुमसे बड़ा सच्चा प्यार करता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो तुम्हारे ये जो हनी कलर्ड के रैम्पट्स, यानी कि ये जो हनी कलर्ड बाल है ना, इससे अट्रैक्ट हुआ है, इसे तुम्हारे बाल पसंद है, तुम्हारी ब्यूटी पसंद है उसको। बाल क्या सिंबलाइज करते हैं? आउटर ब्यूटी, फिजिकल लुक्स, कि उसे तुम्हारे लुक्स पसंद हैं जो तुम्हारे कान पर गिर रहे हैं, ठीक है। तो पोएट बोलना चाहते हैं कि बहुत लोग फिजिकल ब्यूटी से अट्रैक्ट होते हैं, इनर क्वालिटीज को इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता, ठीक है। जितना मैंने समझाया वही चीज एज अ समरी यहाँ पर लिखी हुई है। मैं ये स्लाइड्स आपको telegram पर दे दूंगी, आप लोग एक बार रीड कर सकते हो। आगे क्या लिखा है, but I can get a hair dye and set such colour there. अब एन यहाँ पर बोल रही है, एन बोल रही है अच्छा ऐसा भी होता है, लोग मतलब मुझसे प्यार नहीं करते, मेरी फिजिकल ब्यूटी से प्यार करते हैं, तो मैं एक काम कर लेती हूँ ना, मैं मेरे हेयर को कलर करा लेती हूँ, यानी कि ये जो मेरे हनी कलर्ड हेयर है इससे लोग अट्रैक्ट होते हैं ना, इसकी वजह से मैं सुंदर लग रही हूँ ना, तो एक काम करती हूँ मैं अपने हेयर को ना ब्राउन, ब्लैक या कैरेट कलर का करा लेती हूँ, ठीक है, ताकि मेरी जो ब्यूटी है वो सारी खत्म ही हो जाए, मैं अच्छी नहीं लगूंगी तब। That young man in despair, कि वो जो आदमी जो सैड हो रखा है, है ना, वो शायद तब मुझे मेरे लिए प्यार करे, may love me for myself alone, यानी कि शायद तब वो आदमी मेरे इनर क्वालिटी के लिए मुझे प्यार करे, नॉट माय येलो हेयर, और ना कि मेरे येलो हेयर्स के लिए वो मुझे प्यार करे। क्लियर एवरीवन? सो यहाँ पर यही बात एक्सप्लेन हो रखी है कि एन के पास एक सॉल्यूशन है, क्या है कि वो अपने हेयर्स को डाई कर लेगी ब्लैक, ब्राउन या कैरेट कलर में, है ना, एंड तब वो थोड़ी लेस अट्रैक्टिव हो जाएगी। तो वो बोल रही है कि शायद तब जो यंग मैन है वो मेरी इनर ब्यूटी को प्यार करने लग जाए और मेरी अपीयरेंस, मेरी फिजिकल ब्यूटी को वो छोड़ दे। ठीक है बेटा, अब आगे देखो, अब फिर से डब्ल्यू बी ईट्स उसको रिप्लाई कर रहे हैं। ये पूरी की पूरी कविता क्या है? ये पूरी की पूरी कविता एक कॉन्वर्जेशन है, ठीक है। तो दोबारा से उसको डब्ल्यू बी ईट्स बोल रहे हैं, I heard an old religious man but yesternight declare. Yesternight का मतलब क्या है? येस्टरडे, एक रात पहले, ठीक है। तो वो बोल रहे हैं कि मेरे को ना रास्ते में एक ओल्ड रिलीजियस मैन मिला था, ठीक है, रिलीजियस आदमी पता है ना, जिसका ध्यान भगवान वगैरह में ज्यादा रहता है, वो भगवान को ज्यादा मानता है। तो वो बोल रहे हैं मेरे को ना एक ओल्ड रिलीजियस मैन मिला था आ, कल रात को, और उसके पास एक प्रूफ है। उसने बोला कि उसके पास एक टेक्स्ट है, ग्रंथ है, जिसमें ये बात प्रूव हो रखी है। क्या प्रूव हो रखा है? That only God my dear could love you for yourself alone and not for your yellow hair. कि केवल एक भगवान ही है जो आपको आपके लुक्स के लिए नहीं बल्कि आपकी इनर क्वालिटीज के लिए आपको प्यार कर सकते हैं। ठीक है बेटा जी, तो यही लिखा है। पोएट बोलते हैं कि भाई मुझे एक ओल्ड रिलीजियस मैन मिला जिसने बोला कि वो प्रूव कर सकता है कि एक टेक्स्ट है, एक ग्रंथ है जो उसे एक रिलीजियस बुक में लिखा हुआ मिला कि ओनली गॉड, केवल गॉड हमें प्यार करते हैं for what we are and not how we look. यानी कि भगवान हमें केवल हमारी इनर क्वालिटीज के लिए प्यार करते हैं और भगवान को छोड़ के ऐसा किसी में भी करने का दम नहीं है। समझ में आया बेटा? Is it clear? Am I clear? Am I clear? चलिए जी, तो इसी के साथ एक बारी फटाफट से कमेंट सेक्शन में बोल दो yes ma'am you are clear. और हम बढ़ रहे हैं हमारी नेक्स्ट कविता की तरफ जो है फायर एंड आइस। नेक्स्ट कविता है हमारी फायर एंड आइस। ठीक है, फायर एंड आइस हमारी नेक्स्ट कविता है। हर कविता के बाद थोड़ा सा स्पैम कर दिया करो कि yes ma'am we can do it, एक पॉजिटिविटी आएगी अंदर से। ठीक है बेटा कशिश, अभी अभी बताया बेटा मैंने कि राइमिंग स्कीम और पोएटिक डिवाइसेस डिस्क्रिप्शन में Playlist में जो अलग अलग आपको मैंने लेक्चर्स लिए हैं उसमें मेंशन है, because they are in very detail manner, right. चलिए क्लियर है, बहुत बढ़िया। फायर एंड आइस पे चलते हैं। फायर एंड आइस बेटा दोबारा से रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने ही लिखी है। ठीक है, अब देखो इस पोम को ना ध्यान से सुनना, भले ही पिदकी सी है बट है बड़ी तेज ये। ठीक है, तो देखो फायर आग, आइस बर्फ, दोनों एक दूसरे से अपोजिट है बट दोनों को एक साथ रखा गया है। क्यों रखा गया है हम यहाँ पर सीखेंगे। देखो यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो पूरी की पूरी दुनिया है, देखो कोई भी बंदा पैदा हुआ है उसे मरना है, है ना, मैं पैदा हुई हूँ मेरे को भी मरना है, सबको मरना है। तो बोला है कि ये जो वर्ल्ड है ना ये खत्म तो होगा, ये जो दुनिया है ना ये खत्म तो होगी। अब ये दुनिया नहीं तो आइस से खत्म हो जाएगी, नहीं तो ये दुनिया फायर से खत्म हो जाएगी। ठीक है, अब ये आइस और फायर आप सोचोगे क्या आग लग जाएगी क्या पूरी दुनिया में, या क्या पूरी दुनिया में क्या बाढ़ आ जाएगी, आप लोग ये सोचोगे, बट नहीं, यहाँ पर इन दोनों को ही बेटा ह्यूमन इमोशन दे रखा है ना। What do you mean by human emotion?
हमारे जो इमोशंस हैं, हमारी जो भावनाएं हैं ना, वो इनको दे रखी है, यानी कि ये सिंबॉलिकल पोम है, ठीक है, सिंबल्स दे रखे हैं। अब फायर को क्या बोला गया है? डिजायर। राइम भी कर रहा है, फायर डिजायर। डिजायर क्या होते हैं? हमारी इच्छाएं। डिजायर क्या होते हैं? हमारी इच्छाएं कि भाई तुझे पता है मेरे को तो ना रोड पे पाँच सौ रुपए गिरे हुए मिले भाई, अब तू देख तेरा भाई रोज उस रोड पे जाएगा और रोज देखेगा। अब भाई ठीक है, अगले दिन भी वो गया, पाँच सौ रुपये मिले, अगले दिन भी गया फिर पाँच सौ रुपये मिले, अगले दिन फिर गया, ऐसे करते करते एक हफ्ता हो गया, पाँच सौ रुपये मिलते जा रहे हैं, मिलते जा रहे हैं। अब क्या हुआ, अगले हफ्ते पाँच सौ रुपये नहीं मिले। अब उसके मन में गुस्सा आने लगा कि यार ऐसे कैसे, मेरे को तो मिलते ही हैं, मेरे से पहले किसी और ने उठा लिए होंगे, ठीक है। तो अब उसने क्या करा, वहां आते जाते लोगों को लूटना शुरू करा, क्योंकि उसे क्या लग गया, उसे जिद लग गई कि मेरे को तो वहीं से चाहिए पैसे, मुझे यहाँ से रोज पाँच सौ रुपये मिलते हैं, तो कभी किसी का वॉलेट चुरा ले, कभी कुछ कर ले, कभी कुछ कर ले। ये क्यों किया उसने? उसके अंदर की आग के लिए, डिजायर के लिए कि चाहिए, है ना, चाहिए ही चाहिए। अब देखो, अगर हम बोलें कि भाई मुझे बड़ा, बड़े होकर एक बड़ा घर लेना है, अच्छी गाड़ी लेनी है, है ना, मेरे को पैसा चाहिए, अगर हम उसके लिए सही रास्ते अपनाएं, मेहनत करें, देन इट्स ओके, आपको पूरा हक है वो चीज़ें लेने का। बट अगर क्राइम पेट्रोल देखते हो ना, सावधान इंडिया ना, मतलब हम सबने देखा है, मेरे घर पर तो चलता ही वो रहता था जब मैं स्कूल से, ठीक है, सही नहीं है बच्चों को दिखाना, बट क्या कर सकते। तो उसमें क्या दिखता है हमें, उसमें हमें डिजायर्स ही दिखते हैं लोगों के अंदर, भैया इतनी इच्छाएं हैं कि वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए। तो इनको क्या बोला गया, एक आदमी के अंदर की आग, इसलिए नाम दिया गया फायर। अब आइस किसको बोला गया है? अब तेरे भाई को फर्क नहीं पड़ता। आजकल ये नया कूल है, है ना, द न्यू कूल इज कि मेरे को फर्क नहीं पड़ता, but this is actually not so cool. फर्क पड़ना चाहिए because we are humans and हमें फर्क पड़ता है, राइट right? अगर हम बोले हमें फर्क नहीं पड़ता तो जानवर ही ठीक हो तुम देन, है ना, राइट। आजकल तो उन्हें भी पड़ता है। सो द पॉइंट इज कि आप जब एकदम फर्क नहीं पड़ता, आप एकदम कोल्ड हो जाते हो अंदर से, आपके अंदर से कोई इमोशन, कोई दया, कोई सिंपैथी एम्पैथी नहीं आती, तो बोला जाता है पत्थर दिल, है ना, पत्थर दिल हो गया है ये तो, तो उसको बोला गया है आइस, एकदम ठंडा, एकदम कोल्ड रिएक्शन, ठीक है। तो इसलिए आइज और फायर को दो ह्यूमन इमोशन दिए गए हैं। आइस को दिया गया हेट्रेड, नफरत, इनसेंसिटिविटी, कोल्डनेस, और फायर को दिया गया डिजायर, हमारे अंदर की जितनी भी इच्छाएं हैं, ठीक है, समझ में आया। अब ये पोम जो है ना, ये हमें बताती है कि कैसे हम हमारे अंदर की आग, हम हमारे अंदर की नफरत को अपने ऊपर इतना हावी कर लेते हैं, कभी-कभी हम इतना कंट्रोल नहीं करते कि ये हमें नष्ट कर देती है। और पोएट बोलते हैं कि इसी से ये पूरी की पूरी दुनिया क्या हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी। ठीक है, शुरू करें? चलो भाई लोग, लिखा है some say the world will end in fire. अब यहाँ पे सम क्या है, दुनिया के लोग। तो दुनिया के लोग ना दो पक्षों में बट रखे हैं, पोएट बता रहे हैं। तो एक पक्ष के लोग बोल रहे हैं कि ये जो दुनिया है ना ये फायर से खत्म होगी, और एक पक्ष के लोग बोल रहे हैं कि ये जो दुनिया है ये आइस से खत्म होगी। ठीक है, एक डिबेट चालू है, एक बहस चालू है। From what I have tasted of desire, I कौन है यहाँ पे, पोएट। तो वो बोल रहे हैं भाई देखो टेस्टेड मतलब जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है, जो भी मेरा अनुभव रहा है, हो सकता है पोएट की लाइफ में डिजायर को लेके, इच्छाओं को लेकर कोई उनके एक्सपीरियंसेस रहे हों, उन्होंने देखा हो अपने सामने कि कैसे ये जो डिजायर्स है ये लोगों को तबाह कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं। राइट, राइट और रॉन्ग? सो यही लिखा है कि भाई from what I have tasted of desire, जो मैंने टेस्ट किया है ना, यानी कि जो मैंने अनुभव करा है, चखा तो नहीं है, डिजायर को कैसे चखेंगे, क्या खा लेंगे क्या उसको, राइट? तो वो बोल रहे हैं कि जो मैंने एक्सपीरियंस किया, जो मैंने अनुभव किया है डिजायर का, भाई मैं तो उन्हीं की तरफ हूँ। I hold with those who favour fire. Favour मतलब पक्ष, कि जो लोग फायर के पक्ष में हैं, जो लोग बोल रहे हैं कि ये दुनिया फायर से खत्म होगी, मैं तो उनकी तरफ हूँ। क्यों है वो उनकी तरफ? क्योंकि भाई हो सकता है उनकी लाइफ में कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस, कुछ ऐसे अनुभव रहे हों कि उन्होंने डिजायर्स को, डिजायर फायर एक ही बात है ना, तो उन्होंने डिजायर को हावी होते हुए देखा हो। समझ में आया गाइस? इसी को मैंने समराइज फॉर्म में यहाँ पर भी लिखा है कि पोएट सेज, पोएट बताते हैं कि समडे, किसी दिन, दिस वर्ल्ड, ये जो वर्ल्ड है ये डिस्ट्रॉय तो होगा ही। अब या तो ये बहुत ज्यादा गर्मी, यानी कि आदमी के अंदर की आग उसको ले डूबेगी। आजकल आदमी भाई भाई को मार देता है प्रॉपर्टी के चक्कर में। क्यों मारता है? आग ही इतनी है अंदर कि सब मेरा है, मैं अपनी छाती पे लेके जाऊंगा ऊपर, है ना, इतनी, इतने लोग वो रखे हैं, तो भाई नहीं तो इस वजह से खत्म होगा, और नहीं तो एक्सेसिव कोल्डनेस कि मेरे को तो नफरत है, नफरत में आके कुछ भी कर देते हैं, है ना, उसकी वजह से खत्म होगा। तो वो बोल रहे हैं पोएट कि मुझे तो समझ में पहले ही आ रखा है मेरे एक्सपीरियंसेस से कि एक जो स्ट्रॉन्ग डिजायर है, कभी भी कोई इमोशन आपके ऊपर हावी कर देना तो आपकी लाइफ में डिस्टर्बेंस क्रिएट हो सकती है। एंड ऐसी सिचुएशन को हम एक आदमी के अंदर की आग बोलते हैं, फायर बोलते हैं। तो इसलिए मैं तो उनकी तरफ हूँ भाई जो, जो लोग ये बोल रहे हैं कि ये वर्ल्ड फायर से खत्म होगा। ठीक है, समझ में आया? अब आगे देखो क्या बोल रहे हैं। आगे बोल रहा है if it had to perish twice, what do you mean by perish? Die, destroy. कि अगर, और इट कौन है? इट है यहाँ पे वर्ल्ड। कि अगर इस वर्ल्ड, ध्यान देना इट कौन है, इट है यहाँ पे वर्ल्ड। बोल रहे हैं अगर इस वर्ल्ड को दो बार खत्म होना है, मान लो कुछ थोड़ा बहुत बच भी गया कि पहले फायर से खत्म हो गया, उसके बाद मान लो कि थोड़ा बहुत भाई साहब बच गया ये, ठीक है, तो अगर ये थोड़ा बहुत बच भी गया, so I think I know enough of hate. तो पोएट बोल रहे हैं कि मुझे, मैं इस दुनिया में ना जानता हूँ लोगों के अंदर कितनी नफरत है एक दूसरे के प्रति, ठीक है, कि जो भी बचा कुचा रह जाएगा ना तो डिस्ट्रक्शन के लिए, यानी कि इस दुनिया को तबाह होने के लिए, आईज इज ऑल्सो ग्रेट, कि भाई नफरत भी काफी है, आईज भी काफी है, कि फायर से तो तबाह हो ही गए, बट जो भी बच जाएगा ना तो नफरत भी हमारे पास इतनी है कि ये वर्ल्ड दोबारा खत्म हो जाएगा। एंड वुड सफाइस, सफाइस मतलब सफिशिएंट, यानी कि काफी, कि आईज भी क्या है, काफी है, नफरत भी काफी है इस दुनिया को खत्म होने के लिए। ठीक है जी, समझ में आया? Can I get a yes ma'am? एक बारी फिर से देख लेते हैं। सेकंड स्टैंजा में बोल रहे हैं कि अगर इस वर्ल्ड को दो बार खत्म होना है, ठीक है, if it has to get destroyed twice, पहली बार तो वो हो चुका होगा डिजायर की वजह से, है ना, फायर की वजह से, ठीक है, जो कि सोसाइटी में है, और दूसरी बार वो क्यों होगा, कोल्ड बिहेवियर, नफरत की वजह से। ये जो लोग आजकल बोलते हैं ना, ओ उसको मार रहा है, छोड़ छोड़ चलते हैं, हमें फर्क नहीं पड़ता, राइट, ये जो कोल्ड बिहेवियर है इसकी वजह से ये वर्ल्ड खत्म हो जाएगा। ये जो आईज है, ये जो हेट है, ये भी सफिशिएंट है इस वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करने के लिए। ठीक है जी, समझ में आया भाई लोग? चलो नेक्स्ट पोम पे चलते हैं, टाइगर इन द जू, फिर अपनी पीछे वाली पोम पे चलेंगे, या तो पहले पीछे वाली कर लेते हैं, कोई बात नहीं, रुक जाओ। ठीक है, तो अभी हमने तीन कविताएं कर ली हैं, अब हम लोग जा रहे हैं कौन सी कविता पे, एन ग्रेगरी हो गई, फॉग पे जा रहे हैं भाई हम लोग, ठीक है, फॉग पे जा रहे हैं। लेट्स डू फॉग। क्या चल रहा है आजकल, क्या चल रहा है बच्चों? एक ऐड आती थी ना, फॉग चल रहा है। <laughs> ठीक है, तो तीन पोम हो गई हैं, मजा आ रहा है कि नहीं ये बता दो। हाँ भाई लोग, मेरा गला सूख गया यार, दो मिनट कहीं भागना मत, मैं पानी पी लूं, ठीक है, गला सूख गया मेरा। हाँ जो ओके जी, तो आ जाओ, फॉग फॉग कर लेते हैं हम, ठीक है भाई। आज बहुत मजा आ रहा है, क्यों आज ऐसा क्या खास हो रहा है भाई जो तुम्हें बहुत मजा आ रहा है? Because of you I got the highest marks in English in my half yearly. Very good Jenny बेटा, सुपर प्राउड ऑफ यू, बहुत बढ़िया, मौज कर दी, मजा आ गया। <laughs> मैम जो को दिखा दो। आज जो बच्चा क्लास के अंत तक रुकेगा ना तो मैं जो से बाय बाय कराऊंगी पक्का, अगर वो जगी होगी तो, ये कंडीशन है, ठीक है, क्योंकि सोते हुए बच्चों को उठाते नहीं है। आज उसे वैक्सीन भी लगी है, इंजेक्शन लगा है, अगर वो जग रही होगी तो मैं प्रॉमिस उससे मिलवाऊंगी, बस लास्ट में जो बच्चा लास्ट तक रुकेगा, ठीक है, जब हमारी सारी Poems कंप्लीट हो जाएंगी, जो तब तक अगर जग रही होगी तो मैं पक्का से मिलवाऊंगी, ठीक है। चलो, शुक्रिया आपका कि आपने हमें पानी पीने की इजाजत दी। आगे चलते हैं। सो बेटा जी, फॉग किसने लिखा है? तो आपको याद रखना है कार्ल ऑगस्ट सैंडबर्ग ने इस कविता को लिखा है। ये एक अमेरिकन पोएट थे, इससे ज्यादा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक। अभी फॉग हमारी बहुत ही ज्यादा छोटू सी पोम है, ठीक है, छोटू सी पोम है। और उन्होंने बताया, अच्छा फॉग क्या है, अभी विंटर्स आ गए हैं, तुम लोगों देख रहे हो, है ना, कोहरा दिखता है। भाई मुझे तो पॉल्यूशन ही दिखता है, सच बताऊं तो कोहरा नहीं दिखता, बट अभी ये जैसे जैसे हम लोग आगे जाएंगे, है ना, दिसंबर में, जैन में कोहरा दिखेगा। अभी तो पॉल्यूशन दिखता है बट कोहरा भी दिखेगा, कुछ ऐसा सा नहीं दिखता तो फोटो में देख लो, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर फॉग एक बहुत ही छोटी सी पोम है जो कार्ल सैंडबर्ग ने लिखी है, और उन्होंने बताया है कि किस प्रकार जो फॉग है ना वो आता है, आती है, ठीक है, किस प्रकार जो कोहरा है वो आता है, ऑल राइट, एंड किस प्रकार वो चला जाता है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से इन्होंने कोहरे को कैट से कंपेयर किया है। अब आप बोलोगे मैम कहाँ कोहरा कहाँ बिल्ली, क्या कंपैरिजन है, तो वो तो बेटा हमें हमारी कविता में ही देखने के लिए मिलेगा। चलो जी, सो यहाँ पर लिखा है the fog comes on little cat feet, it sits looking over harbour and city on silent haunches and then moves on. कोई मानेगा कि ये कविता बस इतनी है? हाँ भाई लोग, मैम आज बहुत फॉग था मॉर्निंग में। अच्छा यार, मैं घर से बाहर निकलती नहीं हूँ क्योंकि टाइम नहीं मिलता इतना, तो इसलिए मुझे पता नहीं चल पाता है कि नीचे क्या मौसम चल रहा है, क्या हो रहा है लाइफ में, बट ठीक है चलो। तो मैं अब इसका आपको मतलब बताती हूँ, ठीक है। मैम मेरे हाउस में आग लगी थी, शिट, सॉरी बेटा, so sad to hear that, just give me a sec. हाँ चलो, चलो, सो यहाँ पर, यहाँ पर बेसिकली पोइट क्या बोल रहे हैं समझो। The poet says that the fog which is generally seen during the winter season is coming toward the city and harbor. Harbor क्या होता है आपका पोर्ट, जहाँ पर शिप्स वगैरह खड़ी होती है, देखा है ना आपने। तो बेसिकली पोइट क्या बोलना चाह रहे हैं, पोइट बोल रहे हैं कि वो फॉग जो आपको आम तौर पर विंटर सीजन में दिखाई देती है वो अब धीरे-धीरे शहर की तरफ आ रही है, ठीक है, यानी कि it is approaching the city in a very silent manner. अच्छा, आपने कभी देखा है, आप कभी ऐसे बोलते हो छत पे चढ़ के वो देखो कोहरा आ रहा है? नहीं ना, हमें ऑलरेडी वो दिखाई देता है, हमें नहीं पता वो कब आ जाता है। ये कहने का क्या मतलब है, बड़ी शांतिपूर्वक बहुत ही साइलेंट तरीके से फॉग आता है, राइट। अब यहाँ पर इसको कंपेयर किया गया है कैट से। कभी बिल्ली देखी है घर में आते हुए, एकदम चुप, एकदम शांत, एकदम बिल्कुल पता नहीं चलने देती कब आ रही है और कब जा रही है, बिल्कुल नहीं पता चलने देती, राइट। और बिल्लियों में ईगो भी बहुत होती है, मैं सच बता रही हूँ, बिल्लियों में बहुत ही ईगो है, अगर आप उसे डांट दो अगले दिन से आएगी नहीं वो, राइट। तो यहाँ पर यही बात हो रही है कि because a cat always enters a place silently, इसलिए फॉग और कैट का एक कंपैरिजन यहाँ पर किया गया है। दूसरा वो बोलते हैं जब भी फॉग आती है तो वो क्या करती है, बिल्कुल बैठ जाती है शहर के ऊपर, ऐसा लगता है शहर के ऊपर बैठी हुई है, है ना, कि पूरे आसपास जितना भी देख लो कोहरा ही कोहरा हमें दिखाई दे रहा होता है, ऐसा लगता है उसने पूरे शहर को, पूरे पोर्ट को, हर जगह को उसने घेर लिया है। ओके, अब बिल्कुल बिल्ली की तरह बैठती है। बिल्ली कैसे बैठती है, अपने हॉन्चेस, हॉन्चेस मतलब अपने हिप्स, अपने पैरों को बेंड करके बैठती है। कभी बिल्ली को बैठने का स्टाइल देखा है आपने? देखा है ना बिल्ली के बैठने का स्टाइल कैसे बैठती है वो? तो बिल्कुल वैसे ही बोल रहे कि जैसे बिल्ली चुपचाप आती है, बैठती है, चुपचाप चली आती है, पता नहीं चलने देती अपना अराइवल और डिपार्चर, बिल्कुल वैसे ही जो फॉग है वो भी चुपचाप आती है, पूरी सिटी को कवर कर लेती है, ऐसे लगता है कि कवर करके वो आराम से पूरे शहर को देख रही है, ठीक है। And at the end departure बताया है कि जो फॉग है वो बिल्कुल साइलेंटली चली जाती है और अनप्रिडिक्ट, अनप्रिडिक्टेबल मतलब हम अनुमान नहीं लगा सकते कि वो कब चली गई, है ना। तो बहुत ही साइलेंट, जैसे बिल्ली चली जाती है वैसे ही बहुत साइलेंटली फॉग भी चली जाती है। समझ में आया? तो यही लिखा है द फॉग कम्स, फॉग आती है, कैसे आती है, जैसे कैट आती है, है ना, जैसे कैट दबे पाव एंट्री मारती है वैसे ही फॉग भी दबे पाव एंट्री मारती है। इसका अराइवल यहाँ दो लाइन में बताया है। फिर बोला गया है जैसे बिल्ली अपने हॉन्चेस पे यानी कि अपने नीज को बेंड करके अपने हिप्स पे बैठ जाती है, बिल्कुल वैसे ही जो फॉग है वो भी बैठ जाती है और वो देखती रहती है पूरे शहर को, ऐसा लगता है वो पूरे शहर को नोटिस कर रही है, पूरे हार्बर को देख रही है। एंड देन मूव्स ऑन, मतलब चुपचाप जैसे बिल्ली चली जाती है वैसे ही हमारी फॉग भी वहां से चली जाती है। अनप्रेडिक्टेबल मतलब बेटा जिसका अनुमान ना लगाया जा सके कि कब जाएगा, है ना, अपने आप ही वो चली जाती है। क्लियर गाइस?
सो दैट्स ऑल. फॉग इतनी ही है हमारी, छोटू सी नूनू सी पोम है, ठीक है। Is it clear? Am I clear? अब चलते हैं बेटा जी अ टाइगर इन द जू पे। चलो अब टाइगर से मिलते हैं हम। हम मिल लिए कौवे से, हम आग से मिल लिए, हम एन ग्रेगरी के बालों से मिल लिए, है ना, हम फॉग से मिल लिए, हम बिल्ली से मिल लिए। अब हम चलते हैं बेटा टाइगर से मिलने, आ जाओ। अब यहाँ पर हम दो जगह जाएंगे, ठीक है। सब लोग अपनी गाड़ी की पेटी बांध लो। हम लोग, भाई तू कहाँ जा रहा है, तेरे से तो मिलने आ रहे हैं हम। अरे हाँ, तो बच्चों अपनी गाड़ी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि हम जाएंगे जू, और जू से बेटा फिर हम जाएंगे जंगल, ठीक है। दो जगह हम लोग ट्रैवल करने वाले हैं। विल बी ट्रैवलिंग कहाँ कहाँ पर? जू और जंगल। सारे बच्चे लिखकर बताओ कहाँ कहाँ ट्रैवल करने वाले हैं हम। सारे बच्चे बैठ गए? चले? Can we move ahead? Can we move ahead? देखो इसे बोलते हैं हार्बर, एक ऐसी जगह जहाँ पे शिप्स वगैरह होती हैं। तुम्हें बात से समझ नहीं आ रहा, फोटो देख लो। ऐसा एरिया जहाँ पे शिप्स को यू नो रखते हैं, जहाँ पे शिप्स स्टैंड कर रही होती हैं, इन्हें बोलते हैं हम लोग हार्बर, ठीक है। कोस्ट पे ही एक प्लेस होता है जहाँ पे शिप्स को बांध दिया जाता है ताकि वो सी से, बैड वेदर से उन्हें प्रोटेक्ट करके रखा जा सके, ठीक है। चलो जी, सो यहाँ पे टाइगर इन द जू लिखा किसने है, आप पहले उसे समझ लीजिए, लेस्ले नॉरिस, ठीक है। जो भी समझदार बच्चा होगा ना वो एटलीस्ट पोएट का नाम साइड साइड में लिख रहा होगा कि मैम बता रही है ये किसने लिखा है, ये किसने लिखा है, तो फटाक फटाक से लिखता रहूं, ठीक है। सो लेस्ले नॉरिस ने लिखा है। अब जब आपको ये पता चल गया कि ये जॉर्ज लेस्ले नॉरिस द्वारा लिखी गई है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि पूरे के पूरे, पूरे के पूरे, अ, पोम में ना इन्होंने एक कंपैरिजन किया, एक अंतर किया, एक कॉन्ट्रास्ट किया है। किसका कॉन्ट्रास्ट किया है भाई लोग? टाइगर इन द जू का किया है, किससे? टाइगर इन द जंगल से। तो यहाँ पे वो हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि भाई जो हम लोग है ना, जो जानवरों के साथ बड़ी बुरी तरीके से बर्ताव करते हैं, है ना, जो जानवर पैदा ही नहीं हुआ कि उसे आप बांध के रख सको, उसे आप जू में रख रहे हो, उसकी आप टिकट लगा रहे हो, ये सारी चीजें अच्छी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने टाइगर इन द जू की तुलना करी है किससे? Tiger in the natural habitat से। नेचुरल हैबिटेट क्या है? जंगल। कि अगर जंगल वाला टाइगर है तो देखो वो कैसा है, और जू वाला टाइगर है तो देखो वो कैसा है। तो ये जो पोम है ना, ये बार-बार हमें जू से जंगल में लेकर जाएगी, फिर दोबारा से जू में लेकर आएगी। तो इस तरीके से ये जो हमारी पूरी की पूरी कविता है बेटा जी, ये चलने वाली है। अब ध्यान ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, ध्यान, बेटा कोई पोम नहीं छूटेगी नीलेश कुमार, आप बेफिक्र रहिए, कोई कविता आपकी नहीं छूटेगी। ठीक है, टोटल आपकी दस कविताएं हैं, आप अपने गिन लीजिए और उसमें बुक में आप गिन लीजिए, class 10th की दस कविताएं, कोई भी नहीं छूटेगी। आगे पीछे करके मैं इसलिए करा रही हूँ कविताएं ताकि आपका इंटरेस्ट भी बना रहे, है ना, आप लोग बोर भी ना हो कि एक लाइन से ही कर रहे हैं या पीछे से ही कर रहे हैं या आगे से, तो इसलिए मिक्स एंड मैच करके अपन कर रहे हैं। ठीक है, चलो अब यहाँ पे देखो लिखा है he stalks in his vivid stripe. पहली बात तो यहाँ पे टाइगर को पर्सोनिफाई किया गया है, पेपर में पूछा जाए तो बता देना टाइगर को क्या किया गया है, पर्सोनिफाई। पर्सोनिफाई क्या होता है, जब हम हमारी ह्यूमन की क्वालिटीज किसको दे देते हैं, किसी भी नॉन ह्यूमन को दे देते हैं, चाहे जानवर हो चाहे नॉन लिविंग थिंग हो। तो जानवर को इट बोलते हैं, बट यहाँ पर ही करके बोला गया है, तो ही कौन है यहाँ पे, ही है टाइगर। तो टाइगर को पर्सोनिफाई किया गया है, इस बात को आप लोग अपने दिमाग में रखिएगा। नेक्स्ट चीज, स्टॉक मतलब क्या होता है, सारे डिफिकल्ट मतलब आपको यहाँ दिख जाएंगे, तो एक बारी थोड़ा सा नजर अपनी घुमाते रहना, ठीक है। तो स्टॉक मतलब होता है वॉक, कि टाइगर घूमता है, कहाँ घूमता है, in his vivid stripes. Vivid मतलब क्या है, ब्राइट कलर की, स्ट्राइप्स मतलब धारियां। तो अगर आप टाइगर को देखोगे उसके शरीर पे धारियां है ना, है ना धारियां, ऐसे ऐसे स्ट्रिप्स है ना, लाइंस है ना टाइगर के शरीर पे। तो यही बोला गया है कि भाई टाइगर क्या है, टाइगर के शरीर पे धारियां हैं और वो क्या कर रहा है, वॉक कर रहा है। कहाँ वॉक कर रहा है, the few steps of his cage. Cage मतलब पिंजरा, और फ्यू स्टेप्स क्यों बोला गया है, अब आप लोग मुझे एक बात बताओ, आप अगर ये मेरा पिंजरा है तो मैं यहाँ से नहीं तो यहाँ जा सकती हूँ, नहीं तो मैं यहाँ से यहाँ जा सकती हूँ। क्या मैं इसके अलावा कहीं और जाने लायक हूँ? क्या मैं कहीं और जाने लायक हूँ? यस और नो, जल्दी से बताइए। आप बोलोगे मैम नहीं हूँ, नहीं हूँ, है ना। तो यही बोला गया है कि फ्यू स्टेप्स, थोड़े ही कदम टाइगर चल पा रहा है। On pads of velvet quiet, ठीक है। अब वेलवेट क्या है बेटा, एक तरीके का ना कपड़ा होता है सॉफ्ट सा, आपने देखा होगा, या तो अपनी मम्मी से पूछना, उन पे कोई वेलवेट का कपड़ा जरूर होगा, ठीक है। तो बड़ा सॉफ्ट सा कपड़ा होता है, और पैड्स किसे बोला गया, उसके पंजों को, उसके पॉज को। तो अभी मैं इसका मतलब भी आपको समझाऊंगी। In his quiet rage, quiet मतलब होता है चुप और रेज मतलब होता है गुस्सा, जो कि नीचे वर्ड मीनिंग लिखे हैं। अब हम इसका मतलब समझते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना। लिखा है जो टाइगर है वो पिंजरे में बंद है, यहाँ पे टाइगर इन द जू की बात हो रही है। टाइगर अपने पिंजरे में बंद है, वो वॉक कर रहा है, स्टॉक मतलब वॉक कर रहा है, उसके शरीर पे ब्राइट कलर की स्ट्राइप्स है, धारियां हैं। वो फ्यू स्टेप्स, वो थोड़े ही कदम चल पा रहा है क्योंकि वो पिंजरे में बंद है, उससे बाहर वो नहीं जा सकता। उसके जो पॉज हैं, यानी कि जो उसके पंजे हैं, वो बिल्कुल वेलवेट के कपड़े के समान सॉफ्ट हैं।
ठीक है, और यहाँ पे क्वाइट क्यों लिखा है? क्योंकि वो सॉफ्ट है तो वो चल रहा है तो आवाज नहीं आ रही। हम चप्पल पहन के चलते कैसी आवाज आती है? चप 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 आती है ना, आती है कि नहीं? बट वो जब चल रहा है तो आवाज नहीं आ रही, एकदम क्वाइट एटमॉस्फेयर है, क्वाइट माहौल है। तो यहाँ पे जो उसके पंजे हैं ना, उसको कंपेयर किया गया है, तुलना की गई है किससे? वेलवेट के कपड़े से, कि जैसे वेलवेट इतना सॉफ्ट होता है वैसे उसके जो पॉज हैं वो बहुत ज्यादा सॉफ्ट हैं, तो वो चल रहा है तो आवाज नहीं आ रही है। तो ये वाला क्वाइट तो उसके लिए है। नेक्स्ट क्या लिखा है? इन हिज क्वाइट रेज। अब ये दोनों अपोजिट वर्ड इकट्ठे क्यों लगा रखे हैं इन्होंने? क्यों लगा रखे हैं दोनों अपोजिट वर्ड इकट्ठे? बताओ मुझे, जल्दी बताओ क्यों लगा रखे हैं? क्वाइट मतलब कि अगर आप देखोगे पिंजरे में वो एकदम चुप है, वो किसी से कुछ नहीं बोल रहा, बट वो अंदर से क्या है, रेज में है, गुस्से में भरा हुआ है। वो बोल क्यों नहीं पा रहा कुछ? क्योंकि उसे पता है मैं पिंजरे में बंद हूं, मैं किसी लायक नहीं हूं, अभी मैं बोल भी नहीं सकता, मैं डरा भी नहीं सकता, डरेंगे भी नहीं। सो वो है बहुत ज्यादा गुस्से में, बट बाहर से वो क्या है, खुद को क्वाइट दिखा रहा है, चुप दिखा रहा है। क्लियर हुआ? So in his quiet rage का मतलब ये है। अब आगे चलते हैं। ही शुड बी, अब यहाँ पे पोम आ जाती है जंगल में। अब पोएट बता रहे हैं कि टाइगर एक्चुअली में जू में कैद है, बट टाइगर को होना कहाँ चाहिए ये हमारे कवि हमें बता रहे हैं। सो बोल रहे हैं he should be lurking in shadow. Lurking का मतलब क्या होता है? छुपा होना। देखो लिखा है हाइडिंग टू अटैक, कि अटैक करने के लिए छुपा होना। अब टाइगर छुप के ही तो अटैक करता है ना, ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल सामने से चला जाएगा तो वो तो भाग जाएगा, राइट? जिस पे अटैक करना है वो तो भाग जाएगा, छुप के करता है। सो बोला गया है कि टाइगर को ना छुपे रहना चाहिए शैडो में, कहीं छाया में, कहीं झाड़ियों में। स्लाइडिंग मतलब धीरे धीरे मूव करना, यहाँ पे नीचे लिखा है मूविंग स्लोली, धीरे धीरे मूव करना चाहिए। थ्रू लॉन्ग ग्रास, के जो जंगल में बड़ी बड़ी घास होती है ना, उसे वहां पे ऐसे वॉक करना चाहिए, ठीक है, ताकि कोई उसको देखे ना। नियर दी वाटर होल, और कहाँ जाना चाहिए? वाटर होल के पास। वाटर होल मतलब सोर्स ऑफ वाटर, जैसे कोई छोटा सा तालाब हो, छोटी सी नदी हो, वहां पर उसको चले आना चाहिए। Where plump deer pass, plump मतलब मोटा ताजा, वहां से जब डियर पास करेगा। कहने का क्या मतलब है कि एक्चुअल में टाइगर को कहाँ होना चाहिए? छुपे रहना चाहिए। कहाँ पर? जंगल में उसे छुपे रहना चाहिए अटैक करने के लिए। उसे बड़ी बड़ी ग्रास में वॉक करना चाहिए जंगल में, और जाना चाहिए वाटर होल के पास, छोटी सी नदी के पास, ठीक है, क्योंकि नदी के पास जो डियर है वो पानी पीने आएगा और तब टाइगर उस पर अपना अटैक कर सकता है। अब आप बोलोगे ये पोएट कितना निर्दयी है, डियर को मरवा रहा है, बट बेटा यही साइकिल चलती आ रही है। वो एक्चुअल में हमें टाइगर का नेचर बता रहा है कि उसे कुदरत ने कैसा बनाया है, उसके नेचुरल इंस्टिंक्ट क्या है, ठीक है।
अब आगे देखो, he should be snarling around houses, ये भी जंगल वाले टाइगर की ही बात कर रहे हैं हमारे कवि। स्नार्लिंग मतलब ग्रॉलिंग, घुर्राना, कि जो हमारे जंगल की बाउंड्री पर जो घर बने हुए हैं, जो गांव स्थित है ना, उसे क्या करना चाहिए, बाउंड्री पे जाके घुर्राना चाहिए, ठीक है। जैसे ये अपना मुंह दिखा रहा है ना घुर्राने वाला, वैसे उसे घुर्राना चाहिए। एट द जंगल्स एज, यानी कि जंगल के किनारे जो घर बने हुए हैं वहां पर उसके आसपास जाकर उसे घुर्राना चाहिए। Baring his white fang, bearing मतलब शोइंग, दिखाना, दिखाना, क्या दिखाने चाहिए, सफेद कलर के, फैंग मतलब तीत, फैंग मतलब तीत, जैसे ये दिखा रहा है ऐसे इसको दिखाने चाहिए। अपने क्लॉज, क्लॉज मतलब क्या होते हैं, नेल्स, किसी भी एनिमल के नेल्स के अपने नेल्स दिखाने चाहिए, अपने तीत दिखाने चाहिए, और पूरे के पूरे गांव को टेरराइज यानी कि डराना चाहिए, क्योंकि ये टाइगर का एक्चुअल नेचर है। समझ में आया? एक बारी दोबारा बता रही हूँ लाइन बाय लाइन कि उसको घुर्राना चाहिए घरों के पास जाकर, वो घर जो जंगल के किनारे पर स्थित है उसे दिखाने चाहिए अपने व्हाइट कलर के दांत, अपने पंजे, और पूरे गांव को टेरराइज करना चाहिए, डराना चाहिए। क्लियर? Very good. जो मैडम ने रिंग लाइट की भी वायर काट ली है, तोड़ दिया है उन्होंने उसको भी, और कुछ उम्मीद भी नहीं थी जो मेरे को तुमसे। आइयो मत दोबारा यहाँ अंदर, बदतमीज लड़की। ठीक है, क्लियर। अब आगे देखो, आगे क्या हुआ, दोबारा से हमारी जो कविता है वो जू में आ गई है। But he is locked in a concrete cell. But बेचारा टाइगर कुछ नहीं कर सकता बच्चों, क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि टाइगर लॉक है। कॉन्क्रीट मतलब बहुत ही स्ट्रॉन्ग, सीमेंट वगैरह से बना हुआ जो सेल है, सेल मतलब ये जो, अ, पिंजरा है, एक छोटा सा कमरा है जिसमें कैद कर रखा है, उसमें उसको कैद कर दिया है। His strength behind bars, bars मतलब क्या होता है, प्रिजन। जैसे ये देख रहे हो ना बार्स, तो उसका जो स्ट्रेंथ है वो इसके पीछे है, यानी कि जितनी भी ताकत है आपने टाइगर की वो आपने कैद कर ली है किसके पीछे, ये जो बार्स है, ये जो, आ, पूरा का पूरा आपका जेल है उसके पीछे आपने क्या कर लिया है, आ, कैद कर लिया है। Stalking the length of his cage, stalking मतलब अगेन हमें पता है वॉकिंग, कि वो बेचारा क्या कर रहा है, जैसे आप देख सकते हो इधर से उधर वो अपना वॉक कर रहा है और जितने भी विजिटर्स हैं उन्हें इग्नोर कर रहा है। विजिटर्स मतलब आप और मेरे जैसे लोग जो टाइगर को देखने जाते हैं ना, टाइगर देखेंगे जू में, इग्नोर। वो बोल रहा है मेरे को मतलब नहीं है तुमसे, तुम कौन हो, ठीक है। वो बोल रहा है मेरे पास मत आओ यहाँ, ठीक है। तो वो क्या कर रहा है, इग्नोर कर रहा है, क्योंकि उसको पता है कि ये लोग मेरी हेल्प नहीं करेंगे, ये लोग क्या है रोज का इनका काम है, देते हैं और आ जाते हैं, पैसे देते हैं आ जाते हैं, है ना। तो वो उनको इग्नोर कर रहा है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता उसे कौन देख रहा है, बिकॉज ही नोज कि अभी मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी स्ट्रेंथ पिंजरे के पीछे कैद है, मेरी स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स है।
क्लियर? चलो अब आगे देखो। He hears the last voice at night. अभी अगेन जू वाले टाइगर की बात हो रही है कि उसे हियर्स मतलब सुनाई देती हैं आखिरी आवाज। आखिरी मतलब जब पूरा जू बंद हो जाता है, सब लोग चले जाते हैं, तो आखिरी आवाज उसे किस चीज की सुनाई देती है? पेट्रोलिंग कार्स की। पेट्रोलिंग कार्स क्या होते हैं? वो जब जू बंद हो जाता है तो देखते हो ना, चक्कर लगाते हैं गाड़ी में कि कोई बच तो नहीं गया, है ना, राउंड लगाते हैं, तो उन कार की आवाज इसको लास्ट में सुनाई देती है। और स्टेयर मतलब ये घूरता है अपनी ब्रिलियंट आईज मतलब चमकती हुई शाइनिंग आईज से। किसको घूर रहा है ये? ब्रिलियंट स्टार्स, चमकते हुए सितारों को घूर रहा है, यानी कि ये लॉन्ग कर रहा है अपनी फ्रीडम के लिए, अपनी आजादी चाहता है, आसमान में देख रहा। ठीक है बेटा जी, सो दैट्स इट। यहाँ पे हमारी कविता खत्म होती है। समझ में आया? जल्दी बता दो बेटा, समझ में आया कि नहीं? फिर हम बढ़ रहे हैं नेक्स्ट पोम पे, how to tell wild animals. Is it clear? क्या ये सारे बच्चों को क्लियर है? ये हमारी सिक्स्थ पोम है मेरे ख्याल से, how to tell wild animals, right? पांच पोम हम कर चुके हैं। हाँ, टाइगर बोल रहा है बेटा तू सामने मिल, तेरे भाई को मैं बताता हूँ <laughs> है ना, तू सामने मिल। Is she your daughter? No, she is my pet, like a daughter. आप, आप पहले पता है मुझे ऐसा होता था, जैसे मैं ट्रिकी वाला चैप्टर पढ़ती थी, मिसेस पम्फ्रे को देखती थी, जब तक मेरे पास मेरा पेट नहीं थी, जो नहीं थी, तो मैं मिसेस पम्फ्रे को देखती थी और मैं मनी मन बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते सोचती थी बड़ी पागल औरत है, मतलब इतना भी क्या प्यार, मतलब मुझे ऐसा फील होता था। ठीक है, फिर मैं ना कुछ रील देखती थी जिसपे, अ, पेट को ना मम्मी और मतलब खुद को मम्मी पा, पापा बुलवा रहे, तो मुझे बड़ी हंसी आती थी कि अरे यार ये क्या, वो डॉगी को बोल रहे हैं मैं तेरी मम्मी मम्मी। बट अब एक्चुअल में जब, जब जो आई है और जब मैंने पेट रखा है तो मुझे लग रहा है कि मैं पागल थी और उन दैट वाज ट्रू। मतलब जब आप एक, एक पेट को रखते हो ना तो आपको उससे अटैचमेंट हो जाती है, प्यार हो जाता है, बच्चे की तरह आपको ख्याल रखना पड़ता है उसका। सो, वही है, एक बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह उसका ख्याल रखना पड़ता है। होते ही वो बिल्कुल छोटू से हैं, एकदम क्यूट से। तो अभी मुझे मिसेस पम्फ्रे पागल नहीं लगती। चलिए आगे बढ़ते हैं, how to tell wild animals. अब नेक्स्ट पोम में अगेन हम लोग वाइल्ड एनिमल की बात करें। टाइगर से हम लोग मिल लिए, जू में हम लोग हो आए, जंगल में हम लोग हो आए। अभी हम लोग और खतरनाक जंगल में चल रहे हैं बच्चों, जहां पर हमें सब मिलेंगे। ठीक है, हमें लॉयन भी मिलेगा, हमें टाइगर भी मिलेगा, हमें और अलग-अलग तरीके के बहुत सारे जानवर यहाँ पर मिलने वाले हैं। So how to tell wild animals लिखा किसने है? कैरोलिन वेल्स ने बेटा जी इसको लिखा है, ये आप लोगों को याद रखना है। और इस पोम में ना उन्होंने बहुत ही फनी, बहुत ही ह्यूमर के साथ अलग-अलग वाइल्ड एनिमल्स का डिस्क्रिप्शन दे रखा है।
ठीक है, तो वाइल्ड एनिमल्स तो हम सबको पता है ना, वो वाले एनिमल जो जंगल में रहते हैं, ऑब्वियसली जो घर में नहीं रहते हैं, ठीक है। तो उनके बारे में बहुत ही फनी तरीके से इन्होंने डिस्क्रिप्शन दे रखा है। इन्होंने ऐसी लैंग्वेज का यूज किया है कि उससे ह्यूमर निकल कर आता है, है ना, एक एक फन निकल कर आता है। तो वो हम रीडर्स को बहुत सारे जानवर से यहाँ पे मिलवाने वाली हैं, Asian lion, Bengal tiger, bear etcetera, और हर एक जानवर के बारे में हमें एक्सप्लेन करने वाली है। शुरू करें? चलो जी, क्या हम जंगल में जाने के लिए तैयार हैं? यस और नो बच्चा पार्टी, जल्दी जल्दी बता दो भाई लोग। इतना समझ में आया? समझ में आ रहा है ना? ऐसा तो नहीं है ना समझ में नहीं आ रहा? बेटा नींद आ रही है तो मुंह धो ले, मुंह धो ले, मुंह धो ले। दस बजे नींद नहीं आनी चाहिए दसवीं के बच्चे को, स्पेशली जब बहुत इंपॉर्टेंट क्लास हो रही है। मुंह धो लो, कोई बात नहीं, कॉफी पी लो। छोटे बच्चे नहीं हो कि सोना ही सोना है, नींद आ रही है तो ठीक है, थोड़ा सा स्ट्रगल कर सकते हो। मेरे को भी नींद आ रही है, मेरे को भी भूख लग रही है, मैंने सुबह से इतने से चावल खा रखे, तो क्या करूं बताओ? रोऊं? करना पड़ेगा बेटा, मेहनत करनी पड़ेगी। चलो ऑल राइट, लिखा है if ever you should go by chance, कि कभी आप यूं ही निकल जाओ अगर जंगलों में। अब पहली पहली लाइन में ह्यूमर है कि क्यों जाएंगे हम एवी जंगल में, बताओ हमें पागल कुत्ते ने काटा है कि हम जंगल में जाएंगे, बताओ क्यों जाएंगे हम जंगल में? बट यहाँ पर लिखा है अगर आप कभी बाय चांस जंगल में चले जाओ, कौन से जंगल? टू द ईस्ट साइड, जो ईस्टर्न हेमिस्फीयर साइड जंगल पड़ते हैं ना, अगर आप कभी वहां चले जाओ, and if there should to you advance, should to you advance मतलब आगे, अगर वहां पे आपके आगे आ जाए, कौन आ जाए आपके आगे? लार्ज, एक बड़ा सा, टाउनी मतलब पीले भूरे रंग का, येलोइश ब्राउन कलर का एक बीस्ट, बीस्ट मतलब एक बड़ा जानवर अगर आपके आगे आ जाए, if he roars at you, और वो आके आप पे इस कदर घुर्राए, एज यू आर डाइंग। अच्छा ये ना डाइंग है, ठीक है, ये पोएट लोग स्पेलिंग बदल देते हैं पोएटिक लाइसेंस का यूज करके ताकि ये राइम कर सके। तो बोल रहे हैं अगर वो जानवर आके आपके सामने इस कदर घुर्राए कि आपको लगे कि आप मर गए हो, सो आप समझ जाना कि वो एशियन लायन है। अब बताओ जब हम मर ही जाएंगे तो हम समझ के क्या करेंगे बेटा कि वो एशियन लायन है? बताओ कैसे क्या करेंगे हम उस एशियन लायन का जब हम मर ही जाएंगे तो हम उस एशियन लायन का अचार डालेंगे? ये बताओ मेरे को। नहीं ना, सो यही लिखा है कि अगर आप कभी बाय चांस ईस्ट साइड के जंगल में जाओ और वहां पर एडवांस मतलब आपके आगे आ जाए एक बड़ा सा येलोइश ब्राउन कलर का बीस्ट, बड़ा जानवर, और वो गुर्राए आपके आगे जैसे कि आप मरने वाले हो या मर गए हो, तो आप समझ जाना कि वो कौन है, वो एशियन लायन है। फिर वो बोलती हैं if some time when roaming round, अगर इससे बच जाओ और आप आगे की तरफ जाओ जंगल में, आगे की तरफ आप जंगल में अगर रोम करने लगो, घूमने लगो, भटकने लगो, और वहां पर आपको नोबल, नोबल मतलब बहुत ही रॉयल, ठीक है, क्या मैं ये छोटे मोटे शेरों से बात नहीं करता, बहुत ही रॉयल एकदम ऐसे शाही सा एक वाइल्ड बीस्ट, अगेन एक वाइल्ड जानवर आपको ग्रीट करे, ग्रीट मतलब आपका स्वागत करे, आपके स्वागत के लिए अगर वो खड़ा हो, जिसके शरीर पे ब्लैक कलर की स्ट्रिप्स मतलब ऐसे ब्लैक कलर की धारियां हो, येलो ग्राउंड, ग्राउंड मतलब यहाँ पे क्या है, स्किन, कि येलो स्किन पे अगर ब्लैक कलर की धारियां हो, जैसे कि अभी टाइगर, टाइगर के बारे में ही बात हो रही है, टाइगर ही हम अभी पढ़कर आए हैं, ठीक है। Just notice if he eats you, तो क्या बोल रही है, बोल रही है देखना तुम्हें खा ना ले कहीं, ठीक है, मतलब तुम्हें देखते ही खा लेगा वो। This simple rule may help you learn, अब इसी यही एक सिंपल रूल है कि अगर कोई बड़ा सा जानवर है ना, एकदम रॉयल जानवर, घुर्राएगा घुर्राएगा नहीं, ये शेर की तरह नहीं है कि देखते ही खा करने लग जाए, नहीं नहीं, रॉयल जानवर है, अपन अपन नहीं घुर्राते, अपन आवाज नहीं करते, अपन सीधा मारते हैं, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं कि वो घुर्राएगा नहीं, वो एक रॉयल जानवर हो, येलो कलर की स्किन हो, ब्लैक कलर की धारियां हो, देखना कहीं तुम्हें खा ना ले। अगर वो देखते ही तुम्हें खा ले तो समझ जाना वो बंगाल टाइगर है। The Bengal tiger to discern मतलब पहचानना, कि रिकॉग्नाइज कर लेना, पहचान लेना वो बंगाल टाइगर है। अब भाई खा ही लेगा तो पहचान के क्या करेंगे कि वो बंगाल टाइगर है कि नहीं है, राइट। चलो अब आगे देखो क्या हुआ। अब आगे बोल रही हैं इफ स्ट्रॉलिंग फॉर्थ, स्ट्रॉलिंग मतलब एवं लापरवाही से चलना, अगर मजे में, मजे में आप अगर आगे की तरफ, फॉर्थ मतलब आगे की तरफ चल रहे हो, a beast you view, again आपको एक बड़ा सा जानवर दिखता है, हुज हाइड, हाइड मतलब त्वचा, स्किन, यहाँ पे हाइड मतलब छुपना नहीं है, हाइड मतलब स्किन, जिसकी स्किन पे बहुत सारे स्पॉट्स हो, स्पॉट्स पेपर्ड मतलब फैल रखे हो, धब्बे इस तरीके से उसके शरीर पे अगर धब्बे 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 फैल रखे हो, as soon as he leapt on you, यहाँ पे अगेन स्पेलिंग बदल रखी है लीप की, जंप करने को बोलते हैं, तो बोल रही है देखना कहीं वो आपको देखते ही जंप ना कर दे आपके ऊपर, तो अगर वो जंप कर दे समझ जाना कि वो लेपर्ड है। अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है it will, it will do no good to roar with pain, यानी कि आप दर्द में चिल्लाते रहो चिल्लाते रहो पर उससे आपका कोई बेनिफिट नहीं होगा, इस आदमी को आप पे बिल्कुल दया नहीं आएगी, इस जानवर को बिल्कुल दया नहीं आएगी। ये क्या करेगा, he will only leap and leap again. तो यहाँ पे leap and leap again leap है, स्पेलिंग बदल रखी है राइट, राइम करने के लिए, यानी कि आप पे बार बार कॉन्स्टेंटली जंप करता रहेगा, इतना निर्दयी है ये।
ठीक है, तो दोबारा से बोल समझा देती हूँ। अगर लापरवाही से आप आगे की तरफ चलो और आपको एक बड़ा सा जानवर मिले जिसकी स्किन पर धब्बे जो हैं वो फैल रखे हों, जैसे ही वो आप पे छलांग मार ले आप समझ जाना कि वो लेपर्ड है और आपके दर्द में चिल्लाने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो आप पे बार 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 अटैक करता ही रहेगा, कॉन्टिन्यूअसली वो आप पे अटैक करेगा। ठीक है, अब आगे देखो, बोल रहे हैं कि वाइल्ड एनिमल्स केवल जंगल तक सीमित नहीं है। अगर आप कभी बाय चांस अपने आंगन में, अपने यार्ड में हो और आपको वहां पर एक क्रिएचर, एक जंतु दिख जाए आता हुआ जो आपको बड़े प्यार से गले लगा ले, ओ हो हो हो, आपको क्या लग रहा है, मजा आएगा आपको? अबे नहीं भाई, be sure it's a bear. वो कौन होगा? भालू, क्योंकि भाई का स्टाइल है, भाई क्या करता है, गले लगा के मारता है। ये बेटा आपके कुछ दोस्तों की तरह है जो आपको आगे समझ में आएगा, जैसे मुझे समझ में आया। ठीक है, तो मैं भी बहुत सारे भालुओं से मिली हूँ जो गले लगा के मारते हैं। ठीक है, तो इससे आप याद रखना कि भाई बेयर क्या करता है, हक करके मारता है। If you have any doubts I guess, अगर आप बच जाओ, अगर आपको कोई डाउट हो फिर भी, है ना, आप देखो कि अरे ये भालू ये क्या, वो दोबारा और कस के लगा लेगा। He will give you just one more caress. इसका क्या मतलब होता है, हक दोबारा से, कि वो दोबारा से आपको गले लगा लेगा जब तक कि आप मर नहीं जाते। ठीक है भाई, चलो आगे देखो भाई, अब आगे क्या बोल रही है, दो टू डिस्टिंग्विश, डिस्टिंग्विश मतलब अंतर करना। Beast of prey, beast of prey का मतलब क्या होता है, वो एनिमल जो दूसरों को हंट करके खाते हैं, दूसरे जानवरों को जो मार के खाते हैं उन्हें बोलते हैं बीस्ट ऑफ प्रे। तो वो बोल रही है यहाँ दो जानवर हैं, ठीक है, दो जानवर हैं जिनके बीच का अंतर वो हमें बता रही हैं। तो वो क्या बोल रही है, नवाइज। नवाइज कौन होता है, जो इसमें इतना अनुभव नहीं है, जो जानवरों को इतना नहीं पहचानता, इनएक्सपीरियंस, जिसे नहीं पता ये कौन है वो कौन है। तो वो बोल रही है कि अगर एक कम अनुभवी आदमी जिसे इतना नहीं पता जानवरों के बारे में, वो क्या हो सकता है, नॉन प्लस मतलब कंफ्यूज, उलझन में हो सकता है। क्यों होगा उलझन में, अंतर नहीं कर पाएगा वो, ऐसे दो जानवर हैं। कौन कौन से, the crocodile you always may tell from the hyena, कि दो की बात हो रही है, क्रोकोडाइल मगरमच्छ और हाइना बिच्छू की। ठीक है, दोनों ही जानवर हैं, इस टाइप का होते हैं, आप देख सकते हो, ये हाइना है ऊपर, वो क्रोकोडाइल है। तो हाइना क्या करते हैं, हमेशा हंसेंगे और उनकी हंसी ऐसी होती है जैसे कोई इंसान हंस रहा हो। अगर दूर से तुम सुन लो ना, दूर से तुम सुन लो तो तुम्हें लगेगा कोई इंसान हंस रहा है। ठीक है, तो वो अपने शिकार को मारते हुए हमेशा हंसेंगे, खाते हुए।
बट जो क्रोकोडाइल होंगे वो हमेशा रोएँगे, वीप करेंगे, इसलिए बोला जाता है मगरमच्छ के आँसू, क्रोकोडाइल टीयर्स, कि अगर भाई तेरे को इतना बुरा लग रहा है उसे खाते हुए तो तू क्यों मार रहा है उसे, बट नहीं, मारेगा भी, खाएगा भी, रोएगा भी। तो ये इन दोनों के बीच में अंतर है कि हाइना क्या करेगा, हमेशा हंसेगा अपने शिकार को खाते हुए, और क्रोकोडाइल हमेशा रोएगा। और पोएटेस बोल रही है कि एक जो कम अनुभवी, कम एक्सपीरियंस वाला बंदा है वो इनको डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएगा, इनके बीच का अंतर वो कतई ही हमें नहीं बता पाएगा। अब आगे क्या लिखा हुआ है, लास्ट स्टैंजा में क्या बात हो रही है देखो, द ट्रू कैमिलियन। अब ये क्या है, गिरगिट। गिरगिट तो सबने देखा है ना, वो केचप वाली एड आती है, केचप वाली एड देखी है ना सबने, तो गिरगिट सबको पता होगा। बोला है कि गिरगिट बहुत ही छोटा होता है, स्मॉल, एक लिजर्ड की तरह होता है, छिपकली की तरह होता है एकदम, ठीक है। उसके अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि ना तो इसके कान होते हैं और ना एक भी पंख होता है इस पे, इसके पास, ठीक है। If there is nothing on the tree, अब पोएटेस बोल रही है अगर तुम्हें कभी पेड़ पे देखकर ऐसा लगे ना अभी पेड़ पे तो कुछ है ही नहीं, नहीं नहीं नहीं, आप गलत फहमी में हो, हो सकता है वहां पे गिरगिट हो क्योंकि वो रंग बदल लेता है, है ना, वो जहां भी बैठेगा उसी रंग का हो जाएगा, तो आप पहचान ही नहीं पाओगे कि वो कहाँ है। सो यही लिखा है, if there is nothing on the tree it is the chameleon you see, कि आपको अगर लग रहा है कुछ भी नहीं है तो वहां पे जरूर गिरगिट होगा, ठीक है बेटा। और यहाँ पर ये कविता हमारी खत्म होती है, रिटन बाय कैरोलिन वेल्स। एक बारी फटाफट से बता दो क्या सभी बच्चों को समझ में आया, यस और नो। फिर हम चल रहे हैं बेटा जी हमारी बॉल पोम पे, जल्दी जल्दी बता दो। ये मेरे ख्याल से पोम नंबर सेवन है, सातवीं पोम है हमारी। हाँ जी, मैं तो भाई देखो आज दस की दस पोम कराऊँगी, ठीक है। नौ poem, नौ poem. The tale of Custard the dragon क्योंकि मैंने सैटरडे ही कराई है इसलिए मैं वो इस, इस लेक्चर में इंक्लूड नहीं कर रही, बट उसके अलावा सारी सारी पोम्स मैं यहाँ पर कराने वाली हूँ। The tale of Custard the dragon क्योंकि मैंने जस्ट अभी कराई है, जस्ट अभी, बट अगर तुम बोलोगे तो वो भी करा दूँगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टोटली डिपेंड्स अपॉन यू, क्योंकि वो मैंने अभी कराई है जस्ट दो दिन पहले, ठीक है। बट बाकी सारी तो हम कर रहे हैं। मैम आप क्लास जल्दी, बेटा और कितनी जल्दी करूँ बेटा, मैं हवाई जहाज थोड़ी हूँ, मैं भी इंसान हूँ बेटा, बोलना पड़ता है, मेहनत लगती है, एक एक चीज समझानी पड़ती है बच्चों को। हम्म, थक गई मैं, ज्यादा थक गई हूँ तुमसे, कांस्टेंट समझाने वाला काम होता है। चलो भाई लोग बॉल पोम करते हैं, ठीक है। लिखी किसने है? जॉन बेरीमैन। किसने लिखी है भाई लोग? एक बार स्पैम कर दो John Berryman OP. John Berryman भाई, भाई इतना तो डिजर्व करते हैं यार। Come on let's spam John Berryman OP, come on everyone, let's do it for him, he will be so happy.
I will be so happy. हाँ जी, जल्दी जल्दी। ऑल्सो यार मैं तुम लोगों से पूछना चाहती थी, क्या हम क्लास का टाइम साढ़े सात बजे रख लें, सेवन थर्टी पी एम, बिकॉज ना ये काफ़ी लेट हो जाता है, है ना। तो साढ़े सात बजे रखेंगे ना तो अब आगे आगे चीज़ें सॉर्ट होंगी फिर। तो मैं यही एक बार ही बताना चाह रही थी तुम्हें कि साढ़े सात बजे रख लेते हैं क्लास का टाइम, ठीक है। तो उससे ना हमें ज़्यादा टाइम भी मिल पाएगा, दस बजे तक हम लोग फ्री भी हो जाया करेंगे और आराम से चीज़ें भी हो जाएंगी, और कोई ना आ पाए तो वो रिकॉर्डेड भी देख सकता है। तो खैर अभी आपको नहीं बताना है, आप कमेंट करके बता देना बाद में, क्लास के बाद बता देना, मैं पढ़ लूँगी, अभी अभी नहीं बताना, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते। तो जॉन बेरीमैन ने बेटा इसको लिखा हुआ है, इस कविता को। अब ये इस पोम के द्वारा हमें रियलिटी ऑफ लाइफ बता रहे हैं कि बच्चों देखो जीवन में हमें कुछ ना कुछ तो खोना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि हमारी लाइफ में सारी ही चीज़ें रहें, ठीक है। हम चीज़ों को खोएंगे तो वो जो लॉस है ना वो सबकी लाइफ में आएगा। हम हमारे लव्ड वंस को खोएंगे, हम हमारी जो लव्ड चीज़ें हैं उन्हें भी खो सकते हैं। तो ये जो रियलिटी है ना, ये इन्होंने इस कविता के ज़रिए हमें बताने की कोशिश करी है, जो सबको एक ना एक दिन फेस करनी है। तो इन्होंने इस पोम के द्वारा इस टॉपिक को टच किया है कि how to stand up against the miseries and sorrows of life. जैसे सरमन एट बनारस में था ना कहीं ना कहीं कि कैसे लाइफ में दुख तो होंगे ही, परेशानियां तो होंगी, बट कैसे हमें इनके खिलाफ खड़े रहना है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी बताई गई है, दर्शाई गई है, वही चीज़ हमें इस कविता में पता चलेगी। सो चलो भाई, सबसे पहले लिखा है what is the boy now who has lost his ball, what what is he to do, I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over there it is in the water. अब यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक लड़का है छोटा सा, वो स्ट्रीट में खेल रहा था अपनी बॉल के साथ, और वो बहुत हैप्पीली, मेरेली मतलब बहुत हैप्पीली, बहुत खुशी से अपनी बॉल के साथ खेल रहा था। बॉल जो है वो बाउंस कर रही थी ऐसे ऐसे टप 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 करते हुए वो खेलता हुआ जा रहा था। देन सडनली जो बॉल है वो एक पूल ऑफ वाटर में चली जाती है, है ना, वो पानी में चली जाती है उसकी बॉल सडनली, एंड लड़के को अब बॉल नहीं मिल पा रही। और ये सारी चीज़ें हमारे जो पोएट है वो खड़े होकर दूर से देख रहे हैं और वो अब हमसे पूछ रहे हैं कि what is he to do, कि अब ये लड़का क्या करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है कि अब वो जो लड़का है जिसने अपनी बॉल खो दी वो अब क्या करेगा। आई मतलब पोएट, पोएट बोल रहे हैं आई सॉ इट गो, कि मैंने उस बॉल को जाते हुए देखा। मेरेली बाउंसिंग मतलब बड़ी खुशी से, एक सेकेंड, भाई साइलेंट पे ही है, फिर क्यों ऐसे कर रहा है वो? ओके, तो वो बोल रहे हैं कि बड़ी खुशी से वो खेल रहा था, वो स्ट्रीट पे जा रहा था और तभी उसकी बॉल क्या है, पानी में, वाटर में चली गई। अब आगे क्या हुआ? No use to say oh there are other balls, an ultimate shaking grief fixes the boy. तो वो क्या बोल रहे हैं? बोल रहे हैं कि मैं उसको जाकर अगर थोड़ा सा कंसोल भी कर दूं, अरे बेटा कोई नहीं, दुनिया में तो बहुत सारी बॉल है और मैं तुझे दिला दूंगा या और, तो बोल रहे हैं उसका कोई यूज नहीं है, उसका कोई काम नहीं है उसके लिए, ठीक है, क्योंकि वो जो लड़के की हालत है ना वो थोड़ी गंभीर है, यानी कि कहीं ना कहीं उसे उस बॉल से इमोशनल अटैचमेंट था। हो सकता है ये बॉल उसको किसी लव्ड वन ने दी हो या ये बॉल के साथ कुछ उसकी मेमोरीज जुड़ी हो, तो वो नई बॉल से भी उसकी मेमोरीज वापस नहीं आएंगी। सो यही लिखा है। एक सेकेंड, यहाँ पर हमें वर्ड्स नहीं दिख रहे हैं, so let me just fix this. मैं इसको चलो फिक्स कर दूंगी क्योंकि ये सिंगल सिंगल को फिर मुझे फिक्स करना पड़ेगा, वरना ये पूरा तो सिलेक्ट हो नहीं रहा। और बातों बातों में मैंने रियलाइज़ किया कि तीन मैंने कर भी दिए हैं यार, क्योंकि ये तो करना ज़रूरी है ना, क्योंकि तुम्हें फिर वर्ड मीनिंग समझ नहीं आएंगे तो फिर फ़ायदा क्या होगा पूरा पढ़ाने का, काम चलाओ थोड़ी पढ़ाना है। चलो हो भी गया। तो यहाँ पर क्या लिखा है, अल्टीमेट मतलब क्या होता है, एक्सट्रीम, बहुत ज़्यादा, तो बहुत ज़्यादा, ठीक है, शेकिंग मतलब बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग, तो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग, ग्रीफ मतलब दुख, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग दुख जो है वो लड़के को हो रखा है, ठीक है। लड़का बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब फील कर रहा है, लड़का बहुत ही ज़्यादा दुखी फील कर रहा है, और वो रिजिड, रिजिड मतलब यहाँ पर देखो एकदम मोशनलेस खड़ा है, यानी कि कुछ ऐसे खड़ा है बस, कांप रहा है, ठीक है। ट्रेम्बलिंग मतलब शेक, कांप रहा है। स्टीयरिंग मतलब घूर रहा है, जहां पर उसकी बॉल गई है उसी डायरेक्शन को वो घूरे जा रहा है, और उसे क्या लग रहा है कि all his young days into the harbour. Harbour क्या होता है, अगेन अभी हमने फॉग वाली में भी देखा था, पानी वाली जगह, ठीक है। तो पानी में उसके सारे यंग डेज चले गए हैं। कहने का क्या मतलब है कि अभी तक वो खेल रहा है, अभी तक वो बहुत इंजॉय कर रहा है, अब एकदम से उसका जो बचपन है वो चला गया, है ना, वो जिस चीज से इमोशनली अटैच था वो चला गया। अब उसे समझ में आ रहा है कि लाइफ में चीजें खोती भी हैं, लाइफ में हमेशा आप खुश नहीं रहते हो, अब उसको समझ में आ रहा है, right. I would not intrude on him. Intrude मतलब क्या होता है, नीचे देखो डिस्टर्ब, कि मैं इस प्रोसेस में उसे डिस्टर्ब नहीं कर सकता, मैं उसको जाकर नहीं बोल सकता कि बेटा कोई नहीं, तू चिल कर, कुछ नहीं होता। पोएट बोल रहा है मैं ऐसा नहीं कर सकता, ठीक है, दोबारा से बता रही हूँ। तो यहाँ पे पोएट बोल रहे हैं कि it is of no use, उसे बोल करके भाई मैं तुझे नई बॉल दिला दूंगा, अदर बॉल, दूसरी बॉल्स भी है, कोई फायदा नहीं है, क्योंकि लड़के का शायद इमोशनल अटैचमेंट है, वो बहुत ज़्यादा सैड है, वो बिल्कुल मोशनलेस खड़ा है, है ना, एकदम रिजिड खड़ा है, वो ट्रेम्बल हो रहा है, वो शेक कर रहा है और वो घूर रहा है कहाँ पर, जहां पर उसकी बॉल चली गई है, into the pool of water. अब उसे ये लग रहा है कि उसके जितने भी बचपन के दिन हैं, प्लेफुल डेज हैं, वो भी उसके पानी में ही जा चुके हैं। और यहाँ पर पोएट बोल रहे हैं कि I do not have the courage, कि मेरे पास इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं उसे इंट्रूड करूं, जाके डिस्टर्ब करूं, क्योंकि पोएट चाहते हैं कि लड़का समझे कि लाइफ में ऐसे भी दिन आएंगे ब्रो जहां पर आपको क्या होगा, लॉस भी सहना पड़ेगा। अब चाहे वो आपकी चीजों का लॉस हो या फिर आपके लव्ड वंस का। ठीक है, नेक्स्ट लिखा है अ डाइम। डाइम मतलब क्या होता है? Very small amount of money. ठीक है, डाइम मतलब क्या होता है? Very small amount of money को बेटा जी हम लोग यहाँ पर डाइम बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है? बोला जा रहा है कि जो बॉल की कॉस्ट है ना वो तो बहुत ही कम है, बॉल कितने की आ जाएगी, करोड़ रुपए की थोड़ी आएगी। बट यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, वर्थलेस। वर्थलेस मतलब बहुत ही इनसिग्निफिकेंट, बिल्कुल इंपॉर्टेंट बात नहीं है। सो लिखा है a dime another ball is worthless, कि जो दूसरी बॉल है वो तो बहुत कम पैसे में आएगी बट वो वर्थलेस होगी, वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होगी, उसका कोई फायदा ही नहीं है लाने का, right. Now he senses his first responsibility. किस रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कर रहे हैं? बोर्ड में ये पेपर आ जाता है, ओ बोर्ड में ये क्वेश्चन आ जाता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी कौन सी? अपने चीजों को सेव करके रखने की, है ना, उस चीज का उसको एहसास हो रहा है of taking care of his things, कि मुझे उसे संभाल के रखना था। In a world of possession, ठीक है, पोजेशन का क्या मतलब है? चीजों को ओन करना, कि आजकल क्या है, ये खो गई चल नया दिला देती हूँ, ज्योमेट्री टूट गया चल नया दिला देते, सारे लोग मटेरियलिस्टिक चीजों के पीछे भाग रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर यही बोला गया है कि ये जो वर्ल्ड है ना, इसमें लोग क्या बोलेंगे, लोग उसको आकर बोलेंगे अबे बॉल ही तो थी, क्या हो गया, हम तुझे दूसरा दिला देते हैं, right. Because world believes in buying materials. But जो लिटिल बॉय है वो क्या सोच रहा है, वो सोच रहा है कि अब उसकी जो नई बॉल आएगी वो पुरानी जितनी इंपॉर्टेंट नहीं होगी, उतनी स्पेशल नहीं होगी, ठीक है। सो यही बात यहाँ पर की जा रही है। अब आगे क्या हुआ, and no one buys the ball back. अब यहाँ पे वो जो छोटा बच्चा है उसे समझ में आ गया है कि कोई भी उसकी बॉल को बैक मतलब दोबारा उसके पास वापस लेकर नहीं आ सकता। Money is external. Money is external क्यों बोला है? बिकॉज इमोशन से अलग है मनी। बॉल तो पैसों से अभी आ जाएगी बट वो इमोशंस तो नहीं आ पाएंगे कि आ जाएंगे बच्चों, जल्दी बताओ।
क्या वो इमोशंस आ जाएंगे वापस? अगर आपकी कोई दिल के पास करीब की चीज खो गई है और उसके बदले कोई आपको पैसे दे तो वो इमोशंस वापस आ जाएंगे? नहीं आएंगे। ठीक है, सो ही इज लर्निंग, बोला गया कि वो जिंदगी की सच्चाई को सीख रहा है। Well behind his desperate eyes, desperate मतलब full of sorrow, hopeless eyes, है ना। तो ये जो उसकी आंखों में जो दुख है ना, ये दुख उसको सिखा रहा है, वो सीख रहा है कि ये पूरा का पूरा वर्ल्ड कैसे फंक्शन करता है। This learning can be seen in his eyes, और उसकी आईज क्या है, बिल्कुल hopeless, full of sorrow. The epistemology of loss, epistemology क्या होता है, ट्रू नॉलेज, किसी भी चीज की सही ज्ञान होना। तो यहाँ पे सही ज्ञान किसका है, लॉस का। तो बोला, थैंक यू, तो बोला जा रहा है कि जो सही ज्ञान है ना लॉस का, कि कैसे हमें स्टैंड अप होना है, स्टैंड अप मतलब कैसे हमें दुख के खिलाफ खड़े होना है, वो ये लड़का अभी सीख रहा है। The boy is learning the true meaning of loss and how to stand up against it. आगे पोएट बोलते हैं knowing what every man must one day know, बोल रहे हैं कि हर आदमी को, जितने भी लोग हैं दुनिया में, सबको एक ना एक दिन ये चीज सीखनी पड़ेगी। And most know many days how to stand up. Stand up मतलब टॉलरेट करना, सहना। एंड बहुत सारे लोगों को पहले ही पता चल गया कि कैसे एक लॉस को सहना है, बहुत सारे लोगों को अभी आगे लाइफ में पता चलेगा कि कैसे उन्हें लॉस को सहना है। Is it clear guys? तो मैं दोबारा से आपको ये जो इस पोम का लास्ट स्टैंजा है ये एक और बार मैं आपको समझा देती हूँ, फिर हम अमेंडा पे चलेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जो लड़का है, ठीक है, उसे समझ में आ गया कि no one buys a ball back, उसकी बॉल कोई वापस नहीं ला सकता। उस लड़के को समझ में आ गया कि मनी इज एक्सटर्नल, कि भाई पैसा तो बाहर की बात है, इमोशन से उसको हम कंपेयर नहीं कर सकते। ही इज लर्निंग, वो जिंदगी की सच्चाई सीख रहा है और ये चीज़ हम उसकी आंखों में देख सकते हैं, उसकी सैड आंखों में ये चीज़ दिखाई दे रही है। एपिस्टेमोलॉजी मतलब ट्रू नॉलेज, सही ज्ञान, कि लॉस सही मायने में क्या होता है वो ये सीख रहा है। हाउ टू स्टैंड अप मतलब कैसे उस लॉस को हमें टॉलरेट करना है, सहना है, ये वो, वो ये भी सीख रहा है। और ये सारी चीज़ें हर आदमी एक ना एक दिन सीखेगा और बहुत सारे लोग ऑलरेडी ये चीज़ सीख चुके हैं, यानी कि बहुत सारे लोग अपने जीवन में किसी को खो चुके हैं, है ना। ये वर्ल्ड ऐसे ही चलता है, बहुत सारे लोग सीख चुके हैं उस दुख से लड़ना और बहुत सारे लोग अभी आगे सीखेंगे। Clear everyone? I hope this poem is absolutely clear. Can I get a yes ma'am in the comment section? Then we, we are moving to poem number 8. आठवीं पोम पे चल रहे बेटा, क्लियर है? चले अमेंडा पे, चलो जी। सो अमेंडा किसने लिखी है बेटा जी? अमेंडा लिखी है रॉबिन क्लिन ने, ठीक है, याद रखना रॉबिन क्लिन ने लिखी है, एक ऑस्ट्रेलियन ऑथर है ये, ठीक। अब यहाँ पर ना अमेंडा में एक छोटी सी बच्ची के विचार बताए गए हैं। अब अक्सर क्या होता है, हम बच्चों के साथ बेटा कितना अत्याचार होता है तो तुम ही बता सकते हो, है ना। अब मान लो हमें कोई बात बुरी लग गई है, तुम्हारे साथ भी हुआ होगा, हमें कोई बात बुरी लगी तो हमें मुंह भी बनाना अलाउड नहीं है, हम मुंह नहीं बना सकते उस चीज के लिए। घर वाले बोलेंगे ये क्या मुंह सुजा रखा है, कौन से तेरे बिजनेस में घाटे पड़ गए, बोलेंगे कि नहीं? यस और नो, क्या वो ऐसा बोलते हैं या वो ऐसा नहीं बोलते हैं? बताओ, बोलेंगे कि नहीं कि क्या हो गया, कौन से बिजनेस में घाटे पड़ गए? और बोलेंगे मूड क्यों खराब है, बोलेंगे अभी डांट पड़ी थी। अच्छा तो अब गलती भी तुम करो, मुंह भी तुम ही सुझाओ। मैं क्या बताना चाह रही हूँ कि कभी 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 जो घर वाले होते हैं वो हमें नहीं समझ पाते, वो हमें प्यार करते हैं, सब करते हैं, बट कभी कभी ना बच्चों के लिए थोड़ा सा ये चीज़ ओवर हो जाती है। तो यहाँ पर भी एक छोटी सी लड़की है अमांडा, जिसकी मम्मी, अच्छा पूरी कविता में कहीं पर भी नहीं बताया गया कि उसकी मम्मी उसे डांट रही है, हमने अपने आप से एज्यूम करा है क्योंकि जनरली मम्मियाँ ही डांटती हैं, घर पे रहती है, बातों के लिए टोकती है, पापा को इतना वो नहीं होता है ना। बट यहाँ पर वन ऑफ द पेरेंट उससे बात कर रहे हैं, ये आपको दिमाग में रखना है, वो कोई भी हो सकता है, हमने एज्यूम कर लिया है कि मम्मी है, ठीक है। तो भाई कॉन्स्टेंटली उसे पॉइंट आउट किया जा रहा है गलतियों के लिए कि अमांडा ये मत करो, अमांडा होमवर्क करो, फलाना करो, ये करो, वो करो। सो अमांडा बहुत ज़्यादा परेशान हो गई है और वो थोड़ी सी शांति चाहती है, वो पीस चाहती है, ठीक है। तो अमांडा को अभी से तैयार किया जा रहा है समाज के लिए कि चॉकलेट मत खाओ, पिंपल हो जाएंगे, अभी हम आगे देखेंगे एक पोम में, है ना। तो अभी से उसे समाज के लिए तैयार किया जा रहा है, समाज के लिए प्रिपेयर किया जा रहा है। वो समाज जो कहाँ है पता नहीं, ठीक। तो ये सारी बातें यहाँ पर एक्सप्रेस की गई हैं, बताया गया है कि कैसे बच्चों का दिमाग कितना कोमल होता है, कितना प्यारा होता है, हम उसे जिस डायरेक्शन में मोड़े वो मुड़ जाते हैं। तो हमें बच्चों को एक डिसिप्लिन ज़रूर सिखाना चाहिए, बट इतना ज़्यादा हावी भी नहीं कर देना चाहिए कि वो लोग कटने लगे अपने माँ बाप से, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है। अब ना, अच्छा जितनी भी चीज़ें ब्रैकेट में है ना वो अमांडा की इनर थॉट्स है, उसे हम लोग पेरेंथेसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेरेंथेसिस बोलते हैं। वो अमांडा की इनर थॉट्स है जो भी ब्रैकेट में है, और जो ब्रैकेट के बाहर है वो वन ऑफ द पेरेंट्स उससे बोल रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। आपकी एनसीईआरटी में ब्रैकेट में भी है और बाहर भी है। सो जैसे ये बाहर है, don't bite your nails Amanda, Amanda अपने नेल्स मत खाओ। Don't hunch your shoulders Amanda, Amanda hunch मतलब बेंड। अब ऐसे आदत होती है ना किसी किसी को यूं चलने की, कुब्बड़ निकाल के, तो वही वो बोल रहे हैं कि अपने शोल्डर्स को बेंड मत करो Amanda. Stop that slouching and sit up straight Amanda. Slouching मतलब लेजी मैनर में कि हम लोग ऐसे बैठ जाते हैं यूं बिल्कुल, तो वो बोल रही है ऐसे मत बैठो, सीधे बैठो अमांडा। ये सब उसको इंस्ट्रक्शंस मिल रही हैं। अब ब्रैकेट में वो है जो अमांडा अपने मन में सोच रही है, जो उसके मन में चल रहा है।
अब अमांडा रिप्लाई तो दे नहीं रही अपनी मम्मी को, तो वो अपने इनर थॉट्स में ही गुम है। अब आपके साथ भी होता होगा, अगर आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो किसी चीज़ से तो आप अपने इनर थॉट्स में खो जाते हो, अपने एक अलग वर्ल्ड में आप चले आते हो, है ना। तो यही यहाँ पर बता रखा है क्या कि there is a language, language मतलब बहुत ही रिलैक्स। अब उसके दिमाग में क्या चल रहा है, अलग कहानी इस तरीके की, ये आप इमेजिन करो कि एक बहुत ही रिलैक्स सी क्या है, एमरल्ड। एमरल्ड मतलब एक, एक रतन होता है ग्रीन कलर का, यहाँ पे एमरल्ड बोल रखा है सी को कि एक ऐसे ग्रीन कलर की ना सी है, बहुत ही relaxing sea. Where the sole inhabitant, sole मतलब इकलौती, अकेली, इनहैबिटेंट मतलब रहने वाली निवासी, कि उस पूरी समुद्र में एक अकेली रहने वाली कौन हूँ, मैं हूँ। तो वो खुद को क्या इमेजिन कर रही है, एक मरमेड। मरमेड पता है ना इस टाइप से होती है, जलपरी, ठीक है, कि मैं एक मरमेड हूँ। ड्रिफ्टिंग ब्लिसफुली, ब्लिसफुली मतलब बड़ी खुशी से, ड्रिफ्टिंग मतलब बहते जाना, कि बहुत ही पानी के फ्लो के साथ मैं बड़ी खुशी से बहती जा रही हूँ। तो उसके दिमाग में ये चल रहा है, ठीक है। दोबारा से बता रही हूँ, मेरा पेन देखना कहाँ कहाँ है। एक रिलैक्स ग्रीन कलर का समुद्र है जहां पर अकेली रहने वाली निवासी मैं हूँ, मैं एक मरमेड हूँ जो बहती जा रही हूँ बड़ी ही खुशी से समुद्र में। उसके दिमाग में चल रहा है। आगे देखो, did you finish your homework Amanda. अब दोबारा से उसको इंस्ट्रक्शन रियल वर्ल्ड में चल रहा है। अबे तूने होमवर्क किया अपना, अपना कमरा साफ किया कि नहीं अमांडा? मुझे लगता है मैंने बोला था to clean your shoes Amanda, कि तुमने अपने शूज साफ किए। देखो बच्चों को डिसिप्लिन अगेन मैं बोलूंगी ज़रूरी है, बट हर बात पे अगर हम उन्हें टोकेंगे ना तो हम उनके दुश्मन बन जाएंगे। हमें ऐसा लगने लगेगा बच्चों को कि ये हमारे दुश्मन है, हमसे इतना क्यों टोका टोकाई कर रहे हैं, ठीक है। तो वही चीज़ अभी अमांडा के लिए चल रही है क्योंकि वो छोटी है, इतना नहीं समझ पा रही। अब अमांडा के दिमाग में क्या चल रहा है, ब्रैकेट में लिखा हुआ है again, I am an orphan. Orphan मतलब अनाथ, ठीक है। उसके इनर वर्ल्ड में चल रहा है मैं एक अनाथ हूँ। मैं क्या कर रही हूँ, रोमिंग मतलब इधर उधर भटक रही हूँ स्ट्रीट पे, ठीक है, मैं रोड पे इधर उधर भटक रही हूँ। I pattern soft dust with my hushed bare feet. अब वो क्या बोल रही है, हुश्ड मतलब एकदम क्वाइट, एकदम शांति भरी जगह, कि एक शांति भरी जगह पे, बेयर मतलब नंगे पांव, एक शांति भरी जगह पे मैं नंगे पांव बैठी हूँ और नीचे मिट्टी है और मिट्टी से मैं क्या कर रही हूँ, पैरों से पैटर्न ड्रॉ कर रही हूँ। होता है ना हम अपने पैरों से ऐसे ऐसे कुछ बनाने लग जाते हैं, मिट्टी देखते हैं तो, तो वैसे ही वो अपना सोच रही है। द-, अब यहाँ पर ना इस लास्ट लाइन में मेटाफर यूज हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट पोएटिक डिवाइस है। The silence is golden, the freedom is sweet, यानी कि वो अपनी लाइफ में इन दो चीजों के लिए क्रेव कर रही है। उसने साइलेंस को गोल्ड बताया कि गोल्ड जैसे होता है ना एकदम रॉयल, कि साइलेंस इतना कीमती है कि उसे शांति चाहिए, उसे चुप्पी चाहिए और उसको फ्रीडम चाहिए, थोड़ा आज़ादी चाहिए। फ्रीडम को मीठा बताया, स्वीट बताया, ठीक है। आगे देखो, अब आगे क्या हो रहा है, फिर से उसे इंस्ट्रक्शंस मिल रही हैं। Don't eat that chocolate Amanda, Amanda chocolate मत खाओ। Remember your acne Amanda, acne मतलब पिंपल। अब सोचो इतनी छोटी सी बच्चों को पिंपल्स के लिए टोका जा रहा है, दांत खराब हो जाएंगे तो एक बार को समझ भी आता, बट उस सोसाइटी के लिए कि सोसाइटी में पिंपल वाली लड़की है ना, तो सोचो उसके लिए उसको अभी से टोका जा रहा है। Will you please look at me when I am speaking to you Amanda, बोला जा रहा है क्या तुम मेरी तरफ देखोगी जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ। हमारी मम्मियाँ भी बोलती, मेरी मम्मी बोलती थी बचपन में, घुन्नी हो गई है, घुन्नी हो गई है। घुन्नी मतलब बिल्कुल मुंह में दही जमा लिया है, बोला नहीं जा रहा तेरे को, और फिर बोलो तो बोलती थी मुंह चला रहे हो। तो ये कहीं ना कहीं क्लैश होता है। तो अभी आगे यहाँ पर क्या सुन, समझ रही है अमांडा कि I am रेप्यूंजल। रेप्यूंजल ना एक फेरी टेल है, ठीक है, आप देखना फेरी टेल है, यूट्यूब पर दिख जाएगी, नहीं देखी तो। इसमें क्या होता है, एक लड़की होती है जिसके बड़े लंबे बाल होते हैं और उसे ना एक चुड़ैल कैद कर लेती है किले में। तो लंबे बाल, जब वो बहुत साल बाद एक प्रिंस आता है उसे बचाने, और उस किले में जाने का कोई रास्ता नहीं होता, केवल एक ही रास्ता है कि वो अपने लंबे बाल नीचे फेंकेगी फिर उसे पकड़ के आएंगे, ठीक है। तो अब वो खुद को रेप्यूंजल इमेजिन कर रही है कि I have not a care, I have not a care मतलब मुझे तब किसी की कोई परवाह नहीं होती। लाइफ इन अ टावर, कि काश मुझे किले में कैद कर दिया होता और मेरी लाइफ किले में बहुत ही ज़्यादा ट्रैंक्विल मतलब काम होती, एकदम शांत होती और रेयर होती। रेयर मतलब अनकॉमन। सोचो उसे शांति कभी मिलती नहीं है, इसलिए शांति उसे रेयर लग रही है, ठीक है, कि मेरी लाइफ बहुत शांत होती। I will certainly, certainly मतलब पक्का श्योर, कि मैं तो श्योर हूँ कि मैं कभी भी अपने ब्राइट हेयर नीचे नहीं डालती, यानी कि इसने तो नीचे डाल दिए थे रेप्यूंजल ने कि इसको कोई आ जाए बचाने, बट वो कह रही है मैं नहीं डालती, यानी कि मैं नहीं चाहती कि किले में कोई भी आए, मुझे वहां पर अकेले रहना है, ठीक है। तो इस तरीके के उसके बाल थे, आप लोग देख सकते हो, ये रही रेप्यूंजल। अब आगे देखो, अब अब लास्ट में अमांडा के थॉट्स नहीं बताए हैं, लास्ट स्टैंजा में उसी के जो पेरेंट है वो बोल रहे हैं स्टॉप that सल्किंग। सल्क करना मतलब एक बैड मूड में रहना बहुत ज़्यादा, कि ये क्या मुंह बना रखा है, ये क्या तुम सल्क कर रही हो, कि जैसे मैंने तुम्हें पता नहीं कितना मारा हो, चुप करो ऐसे। You are always so moody Amanda, तुम हमेशा बड़ी मूडी सी रहती हो Amanda. Anyone would think that I nagged at you, nagged at you मतलब मैंने तुम्हें हैरेस किया है, मैंने तुम्हें डांटा है, मैंने तुम्हें टॉर्चर किया है, तो कोई भी आएगा बाहर से तो उसे ऐसे ही लगेगा चलो सही से बैठो। तो अब एक्चुअल में तुमने उसे नैग किया है, एक्चुअल में तुम उसको बार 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 टोक रहे हो, और फिर तुम्हें ये भी डर लग रहा है कि कोई बाहर से आएगा तो वो सोचेगा कि तुमने नैग किया है, ठीक है। तो ये हमारी पूरी की पूरी कविता है बेटा जी, क्या, अमांडा। समझ में आया तो जल्दी से बताओ, फिर हम चल रहे हैं हमारी कविता पे द ट्रीज। ट्रीज पे चल रहे हैं भाई लोग, समझ में आया जल्दी बताओ, यस और नो।
हाँ जी, ठीक है, ये हमारी लास्ट पोम है the trees, the tale of custard the dragon. मैंने आपको अभी परसों ही कराई है, मैं कमेंट सेक्शन में उसका लिंक भी पिन कर दूंगी बिल्कुल टॉप पे, ठीक है। तो tale of custard the dragon मैंने अभी अभी कराई है, जस्ट बच्चों को पूरी डिटेल में कराई है, है ना, तो इसलिए मैं उसको रिपीट नहीं कर रही हूँ। सिर्फ एक पोम को मैं रिपीट नहीं कर रही हूँ, वो है tale of custard the dragon, क्योंकि वो मैंने आपको अभी अभी कराई है, बार बार बोल रही हूँ। उसका लिंक ऑलरेडी Playlist में है, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी मैं दिखा भी दूंगी क्लास एंड होने से पहले, बट मैं फिर भी आपके लिए कमेंट में डाल दूंगी, चलेगा इतना? ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग हमारी लास्ट पोम पे चलते हैं, जिसका नाम है बेटा जी द ट्री, द ट्रीज। ये जो कविता है बेटा जी, ये किसने लिखी है? एड्रियाने रिच ने इस कविता को लिखा है, ये आप लोग याद रखना, ठीक है। ये एक फेमिनिस्ट थी, बहुत ही फेमस पोएट भी ये रह चुकी हैं। तैयार हो? कैन आई गेट अ जोश वाला yes ma'am in the comment section? Can I get a जोश वाला यस मैम प्लीज? कुछ भी स्पैम कर दो, कुछ भी, मतलब we can do it, fire emoji, yes ma'am, anything, कुछ भी आप स्पैम कर सकते हो। चलो ऑल राइट। अब ये जो हमारी पोम है ना द ट्रीज, ठीक है, ये एक मेटाफर है, यानी कि एक अंतर, एक कंपैरिजन हुआ है कविता में। ट्रीज की तुलना की गई है किससे, किससे की गई है? वुमेन से, ठीक है। अब पोएट हमारी फेमिनिस्ट हैं और वो बताती हैं, जैसे आपको पता है पहले के ज़माने में जो हमारी वुमेन थी, जो हमारी औरतें थी, उन्हें इतनी आज़ादी नहीं थी कि वो बाहर जाके पढ़ पाएँ या वो बाहर जाके अपने जो विचार है, जो व्यूज़ है, है ना, उन्हें, अ, हमारे सामने रख पाएँ। उन्हें इतनी आज़ादी नहीं थी, उन्हें घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था। उन्हें सिर्फ चूल्हा चौका करो तुम लोग और तुम लोग बैठ के केवल यू नो, अ, एक ही जगह पर घर का काम ही करते रहो, इसी के लिए उनको रखा जाता था, ठीक है। ये चीज़ तो आप लोग मानोगे ना कि उसी के लिए उनको रखा जाता था। तो इसीलिए यहाँ पे ट्रीज और वुमेन का एक कंपैरिजन बताया गया है, हाईलाइट हुआ है कि कैसे जो औरतें हैं, है ना, उनके मन में इच्छा जागी, डिजायर जागा कि उन्हें भी घर से बाहर निकलना है और दुनिया में कुछ करना है। तो यहाँ पे जो ट्रीज बोला गया ना, तो हम साइड साइड चलेंगे, ट्रीज को वुमेन बोला गया है, ठीक है। एक कंपैरिजन करेंगे ट्रीज और वुमेन का। ओके, शुरू करें भाई लोग, can we start? Can we start? चलो, सो लिखा है the trees inside are moving out into the forest, the forest that have that was empty all these days, where no bird could sit, no insect hide, no sun bury its feet in shadow. The forest that was empty all these nights will be full of trees by the morning. अब यहाँ पे फॉरेस्ट किसको बोला गया? वर्ल्ड को, और ट्रीज किसको बोला गया है? औरतों को, वुमेन को।
सो पोइट यहाँ पर बता रही हैं कि भाई जो ट्रीज है ना, मतलब दो यहाँ पर मुद्दे उन्होंने करे हैं। पहला तो ये कि हमने क्या करा है, ट्रीज को भी कैद कर लिया घर में। ट्रीज कहाँ पर रहने चाहिए? फॉरेस्ट में। फॉरेस्ट से हम काटते जा रहे हैं, घरों में लगाते जा रहे हैं डेकोरेशन पर्पस के लिए। यही कर रहे हैं ना हम लोग लाइफ में, यस और नो, यही कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो पोएट क्या बोल रही हैं कि जो पेड़ है ना, जो ट्रीज है, they are moving out of the confine of the houses into the open forest. कि अब वो जो पेड़ है ना अपना पूरा दम लगा रहे हैं। वो पेड़ जो हमने फॉरेस्ट से हटा के घर पे रखे थे, फॉरेस्ट को खाली कर दिया था हमने, अब वो जो पेड़ हैं वो बिल्कुल दम लगा रहे हैं बाहर निकलने के लिए। कहाँ जाने के लिए? फॉरेस्ट में जाने के लिए। अब ये अनरियलिस्टिक चीज़ है क्योंकि पेड़ खुद तो चल नहीं सकते, पेड़ मूव नहीं कर सकते, तो हमें समझ में आ जाता है ये एक सिंबॉलिक पोम है, ठीक है। तो ट्रीज को यहाँ पर एक तरीके से वुमेन बोला गया है कि जो वुमेन है वो अब अपने घरों से बाहर निकलने के लिए तैयार हैं, यानी कि उन्हें समझ में आ गया कि घर पर रहकर कुछ नहीं होगा, अब क्या करना है, मुझे यहाँ से बाहर निकलना है, ठीक है, समझ में आया। Further she add that forest has been empty for the past many days. अब अगर बाहर कोई भी पेड़ नहीं था तो आपको पता है कि कोई बर्ड उस पर अपना घर नहीं बना रही थी, क्योंकि पेड़ क्या करते हैं, बर्ड्स के लिए शेल्टर प्रोवाइड करते हैं कि नहीं, यस और नो। इंसेक्ट्स पेड़ों में छुपते हैं कि नहीं, है ना, जो सूरज की रोशनी पड़ती है वो पेड़ों से होते हुए ग्राउंड पे पड़ती है कि नहीं। तो जब पेड़ थे ही नहीं तो ये सारी चीज़ें भी नहीं हो पा रही थी, फॉरेस्ट पूरा का पूरा खाली था। बट अब जो फॉरेस्ट है वो खाली नहीं रहेगा, कल तक ये सारे पेड़ बाहर निकल चुके होंगे और फॉरेस्ट भर चुका होगा। समझ में आया? तो यही लिखा है कि जो पेड़ जो घर के अंदर है वो अब बाहर फॉरेस्ट में जा रहे हैं। उन फॉरेस्ट में जो इतने दिनों से जो फॉरेस्ट, जो जंगल खाली पड़े थे, क्योंकि फॉरेस्ट खाली थे तो कोई बर्ड बैठ नहीं पा रही थी पेड़ों पे, कोई इंसेक्ट छुप नहीं पा रहा था, कोई जो सन है, अब यहाँ पर एक फोटो होगी अगर, ये देखो इस तरीके से, तो ये जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो ये ट्रीज के से होते हुए तो ज़मीन पे पड़ती है ना, इसलिए सन की कोई फीट तो होती नहीं है, तो सन की रेस को फीट बोला गया है कि जो सूरज की किरणें हैं वो इन इन झाड़ियों से या इन लीव्स से होते हुए नीचे पड़ती हैं, राइट। तो वो सब चीज़ें नहीं हो पा रही थी, फॉरेस्ट पूरा का पूरा खाली था, बट अब कल तक मॉर्निंग तक forest will be full of trees, ठीक है। अब आगे देखो आगे क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे मैंने इसको हटाया नहीं है क्योंकि इसमें डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स हैं ऑलरेडी। लिखा है all night the root work to disengage themselves from the cracks in the veranda floor. अब यहाँ पर बेटा जी क्या बताया गया है, यहाँ पर ना स्ट्रगल बताया गया है, ठीक है। इस पूरे के पूरे स्टैंजा में स्ट्रगल बताया गया है कि कैसे प्लांट्स, कैसे जो ट्रीज है वो स्ट्रगल कर रहे हैं घर से बाहर निकलने के लिए, यानी कि कैसे हमारी औरतों ने भी, जो वुमेन है, आज को हम, हम क्यों पढ़ पा रहे हैं, कोई तो फेमिनिस्ट होंगे ना, कोई तो वुमेन होंगे जिनने हमारे लिए आवाज़ उठाई होगी, तो उन्होंने कैसे स्ट्रगल करा, ठीक है, तो यहाँ पर इस पूरे में स्ट्रगल बताई गई है कि जो रूट्स होती है ना, पेड़ की जो जड़ें हैं, जो रूट्स हैं, वो क्या कर रही हैं, वो खुद को क्रैक से, अब मान लो घर का फ्लोर है, तुम्हारे घर की जो नीचे की जमीन है, है ना, रूट्स तो उसी के नीचे होंगी ना। अगर एक पेड़ की जड़ें देखोगे तो जमीन के नीचे होती हैं कि नहीं, तो रूट्स क्या कर रही हैं, अपने आप को जमीन से बाहर खींचने की कोशिश कर रही हैं, वेरांडा के फ्लोर से बाहर खींचने की कोशिश अपने आप को कर रही हैं। डिसएंगेज मतलब रिमूव करना, अपने आप को निकालने की कोशिश कर रही हैं। The leaves strain towards the glass, अब जो लीव्स है वो क्या कर रही हैं, वो क्या कर रही हैं, वो ग्लास तोड़ के बाहर निकलने की कोशिश कर रही हैं। Small twig stiff with exertion, small twigs मतलब जो छोटी छोटी टहनियां हैं, जो स्टेम है, एक्सर्शन मतलब एफर्ट मारना। Long cramp bough shuffling under the roof, अभी इन सबका मतलब मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। बाउ का मतलब यहाँ पर क्या है, ब्रांचेस, पेड़ की branches. Like newly discharged patient half dazed moving out to the clinic doors. अब इस पूरे का मतलब क्या है उसको समझने की कोशिश करो। यहाँ पर क्या लिखा है कि जो पोएट है ना वो हमें स्ट्रगल बता रहे हैं कि कैसे हमारे प्लांट्स कल फॉरेस्ट तक पहुंचेंगे। वो बोलते हैं कि पूरी रात जो रूट्स है ना वो खुद को सेपरेट करना चाहती हैं वेरांडा फ्लोर से, खुद को निकालना चाहती हैं। जो लीव्स हैं वो क्या कर रही हैं, कोशिश कर रही हैं कि किसी तरीके से वो विंडो के ग्लास तक पहुंच जाएं कि वो उसे तोड़ के बाहर निकल सकें। यहाँ तक कि जो छोटी स्टेम्स है ना वो भी अपना पूरा फोर्स लगा रही हैं। अब मान लो मैं ऐसे पूरा फोर्स लगा रही हूँ कहीं से बाहर निकलने का, तो यही लिखा है कि small twig stiff with exertion, exertion मतलब पूरा एफर्ट मार रही है जो छोटी छोटी जो लीव्स है, जो स्टेम्स है बाहर निकलने के लिए। और जो बड़ी बड़ी लॉन्ग मतलब जो बड़ी बड़ी ब्रांचेस है वो क्या कर रही है, वो रूफ तोड़ के बाहर जाना चाहती है, तो वो अंडर द रूफ शफल कर रही है। शफल मतलब ऐसे mix and match, mix and match हो रही है कि कहाँ से निकलूँ कहाँ से निकलूँ, ठीक है। तो ये सब चल रहा है। अब इनको किससे कंपेयर किया गया है, इनको एक पेशेंट से कंपेयर किया गया है। जैसे मान लो अगर कोई हॉस्पिटल में एडमिट है, ठीक है, और वो अगर बाहर निकलेगा, मान लो आज उसकी छुट्टी हो गई, तो वो उसे घर जाने की बहुत एक्साइटमेंट होगी। वो अभी भी दवाइयों के नशे में होगा, हाफ डेज है ना, दवाइयों के नशे में होगा वो, हाफ डेज मतलब अभी भी हल्का पूरा होश में नहीं है, बट वो बोलेगा मैं ठीक हूँ चलो, राइट। तो वैसे ही बोला है कि ये भी इतना एफर्ट मार रही है कि बस किसी तरीके से मुझे यहाँ से निकाल दो। समझ में आया? यही लिखा है कि we can say that women are desperate for a change. तो यहाँ से हम वुमेन के लिए क्या फिगर आउट कर सकते हैं कि जो वुमेन है, है ना, जो औरतें हैं वो भी एक चेंज के लिए डेस्परेट है, उन्हें बाहर निकलना है। एंड उनके एफर्ट को कंपेयर किया गया है एक पेशेंट से कि जब भी एक पेशेंट एक हॉस्पिटल से रिलीज होता है तो वो बहुत जल्दबाजी में, बहुत कंफ्यूज मैनर में बस बाहर जाना चाहता है, क्योंकि बहुत दिन से वो पक जाता है हॉस्पिटल में रह रह के, राइट। मे बी क्योंकि वो हाफ कॉन्शियस होता है, मेडि-, मेडिकेशन के नशे में होता है, राइट। बट वो चाहे चल पाए ना चल पाए, अनस्टडी होके उसे हॉस्पिटल से बाहर निकलना होता है। बिल्कुल वैसे ही पेड़ जो है, यानी कि जो वुमेन है, वो अपना पूरा एफर्ट लगा रही है कि वो ये जो स्टीरियोटाइप है इसको तोड़कर यहाँ से बाहर निकलकर अपनी वर्ल्ड में एक पहचान, एक जगह बना पाए। समझ में आया? Is it clear? अब आगे क्या लिखा है देखो। I sat inside, doors are open to the veranda. Poet क्या बोल रही हैं कि वो अंदर बैठी हुई हैं, जो दरवाजे हैं वो खुल रखे हैं वेरांडा की तरफ, और वो अपने लेटर्स वगैरह कुछ लिख रही हैं। In which I scarcely mention the departure of the forest from the house. और वो जो भी लिख रही हैं ना, उनमें वो बिल्कुल भी ये जो सब हो रहा है उसके बारे में बताती नहीं है। मे बी शी इज अशेम्ड कि हमने इन्हें कैद करके रखा है, और वो जिस चीज़ के लिए अशेम्ड है वो, वो क्यों लिखेगी कि हमने वुमेन को, हमने ट्रीज को घर पे कैद कर लिया है। तो वो बोल रही है कि मैं जो लेटर्स लिख रही हूँ मैं उनमें बिल्कुल भी ये जो डिपार्चर है उसके बारे में बात नहीं कर रही हूँ। द नाइट इज फ्रेश. फिर वो आगे क्या बोलती है कि रात बहुत ही फ्रेश है, बहुत ही क्लियर है, पूरा का पूरा जो मून है वो शाइन कर रहा है, ठीक है, स्काई में। और जो लीव्स की स्मेल है, यानी कि अगर आप पेड़ों के पास जाओगे ना आपको एक स्मेल आएगी, ठीक है। लिचिन आपने देखा होगा इस टाइप से होता है, इस टाइप से पेड़ों पर ग्रीन ग्रीन सा देखा होगा, है ना। तो इसकी एक स्मेल आएगी पूरे के पूरे रूम में, जहां पर भी मतलब पेड़ होंगे। तो वो यही बता रही हैं कि जो लीव्स की स्मेल है, है ना, वो मेरे पूरे के पूरे घर में फैल गई है। और वो कैसी लग रही है, जैसे एक आवाज़ फैल गई हो, जैसे हर तरफ से आवाज़ आ रही हो कि उन्हें बाहर निकलना है, एक डिज़ायर फॉर फ्रीडम दिख रहा हो कि हमें आज़ादी चाहिए, हमें आज़ादी चाहिए, हमें बाहर निकालो। तो वो बोल रही है बिल्कुल उसी तरीके से मेरे पूरे घर से क्या आ रही है, पेड़ों की स्मेल आ रही है, क्योंकि पेड़ अब बाहर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। अब आगे जो लास्ट स्टैंजा है, लेट्स सी उसमें क्या बात हो रही है। My head is full of whispers which tomorrow will be silent. ठीक है, तो अभी ये जो पेड़ आवाजें कर रहे हैं ना, कुछ तोड़ के जाना चाहते हैं, कुछ निकल के जाना चाहते हैं, तो इन सब की जो आवाजें हैं ना, जो फुसफुसाहट है, वो मेरे दिमाग में चल रही है, वो मेरे कानों में आ रही है। और कल तक ये सब चुप हो जाएंगे, कल तक ये सब साइलेंट हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि बाहर जा चुके होंगे। अब वो हम रीडर्स को बोल रही है लिसन, यानी कि हमें बोल रही है कि सुनो, ध्यान से सुनो, दो मिनट रुको, ध्यान से सुनो। द ग्लास इज ब्रेकिंग, बोल रही है देखो जो कांच है, जो ग्लास है वो टूट रहा है। The trees are stumbling forward, stumbling क्या होता है, इसे अटक के बाहर आना। तो बोल रही है ग्लास टूट रहा है। अब अगर मान लो आप कोई दरवाजा तोड़ रहे हो, एकदम से टूटेगा, ऐसे झटका खा के बाहर आओगे ना। तो वही बोल रही है कि देखो कैसे जो ट्रीज है वो बाहर की तरफ आ रहे हैं, है ना, रात में वो बाहर निकल रहे हैं। Winds rush to meet them, हवा चल रही है, ऐसा लग रहा है जैसे हवा उनसे गले मिल रही है, उनका स्वागत कर रही हो।
The moon is broken like a mirror. और मून किसकी तरह लग रहा है? एक मिरर की तरह के भाई मिरर जैसे कांच टूट जाता है ना, बिल्कुल उसी की तरह लग रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये वाली फोटो देखो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर पेड़ बाहर चले गए हैं, जो मून है वो बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि फ्रैगमेंट्स में टूट गया हो, क्योंकि परछाई शैडो पड़ रही है ट्री की, राइट। तो बिल्कुल वही बोला गया है, the moon is broken like a mirror, its pieces flash now in the crown of the tallest oak. तो ओक एक तरीके का ट्री होता है, ठीक है। यही बोला गया है कि ऐसा लग रहा है कि जो शैडो है ओक ट्री की, उसने पूरा का पूरा डिवाइड कर दिया है फ्रैगमेंट में, ये बांट दिया है, ये देखो पेड़ को, है ना। और ऐसा लग रहा है कि ये जो मून है ये क्या है, इसका क्राउन है, एक ताज की तरह इसके सर पे बैठा हो। सो यही बात यहाँ पर हो रही है कि उनका जो दिमाग है, जो सर है, जो आवाज़ है, उनको आवाज़ें आ रही हैं। किसकी आवाज़ें आ रही है? ट्रीज की, जो बहुत ही डेस्परेटली क्या कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं बाहर निकलने के लिए। ये साउंड कल नहीं आएगी। पोएट जो है वो हमसे ध्यान से सुनने के लिए बोलती है, listen the glass is breaking. Glass is breaking मतलब देखो दुनिया में चेंज आ रहा है, औरतें बाहर निकल रही हैं, बाहर निकलकर अपनी एक पहचान बना रही हैं और लोग स्वागत भी कर रहे हैं। वैसे ही उन्होंने बोला कि पेड़ बाहर निकल रहे हैं और विंड उनका स्वागत कर रही है। और जो मून है वो बिल्कुल मिरर की तरह लग रहा है, जैसे कि वो टूट गया हो, क्योंकि ओक ट्री की जो शैडो है वो उस पर पड़ रही है। इज इट क्लियर गाइस? हाँ जी सावंत, जानती हूँ बेटा, जानती हूँ। वेरांडा मतलब आंगन, वेरांडा बोलते हैं आंगन को। समझ में आया भाई लोग? जल्दी से बता दो एक बार, ठीक है। तो ट्रीज को यहाँ पे एज वुमेन लिया गया है, एज किड्स लिया गया है कि कैसे उन पे रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती है, कैसे उन्हें रोका जाता है। बट अब जैसे जैसे वुमेन आगे बढ़ रही हैं, वो इन रिस्ट्रिक्शंस को ब्रेक करके वर्ल्ड में अपने लिए एक जगह बनाने जा रही हैं। सो, ये हमारी थी बेटा जी सारी की सारी कविताएं। एक बारी जाने से पहले मैं आप बच्चों को ज़रूर एक चीज़ दिखा देना चाहूँगी।
सो ये मेरा चैनल है english by taniya sharma, आप देख सकते हो ये मेरी क्लास चल रही है, ठीक है। और ये आप देख सकते हो कि playlist का लिंक मैंने डाल रखा है। अब इस playlist के लिंक पे अगर आप जाओगे ना बेटा जी, सो यहाँ पर आपको, अ, ये रहा the tale of custard the dragon दिख जाएगा, ठीक है। ये पूरी की पूरी पोम मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर रखी है, the tale of custard the dragon, आप लोग देख सकते हो इसको, ठीक है। काफ़ी बच्चों के इसके नीचे कमेंट भी हैं। तो ये एक पोम है the tale of custard the dragon जो आपको डायरेक्टली playlist से मिल जाएगी। बाकी सारी Poems मैंने आपको करा दी है, मैं कमेंट सेक्शन में भी लिंक डाल दूंगी। जो को मैंने प्रॉमिस किया था मैं एक बार ही देख लेती हूँ वो जगी हुई है कि नहीं। जो जगी है कि सो रही है? सो रही है। इसका मुंह तो साफ कर दे, मुंह साफ कर देना उसका, वो देख कैसा हो रहा है। जो बेटा जी सो रही है, मैंने बोला था अगर वो उठी होगी तो मैं दिखा दूंगी। आज ना थोड़ा नशे नशे में है वो, क्योंकि उसको वैक्सीन लगा है ना। अब हमें भी जब कोरोना का वैक्सीन लगा था तो हम लोग कैसे थे, बिल्कुल तबीयत ख़राब, फीवर, ये वो, तो वो भी नशे नशे में है। बट कोई नहीं, कल, कल मैं जो से मिलवा दूंगी, ठीक है। अभी अगर जो सो नहीं रही होती तो मैं पक्का से मिलवाती, मैं तुम्हारे लिए ही बाहर गई थी देखने उसको, बट अभी वो सो रही है तो मैं उठाकर अभी भी ला सकती हूँ, बट वही है कि उठाने का मन नहीं है, उठाते हुए अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। बिल्कुल अभी इसने खाना खाया, दही वही मुंह पे लगा भी, मैंने बोला भी है मुंह साफ करने के लिए, तो बिल्कुल ऐसी सो गई है वो, ठीक है। चलो जी, so that's it guys, that's it for today. I hope कि आपको ये क्लियर है। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता के जाना कि आज की क्लास कैसी थी, because it's gonna worth it. Comment करोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट क्लास में। जिन बच्चों ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है भाई लोग, प्लीज़ टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, पहले नंबर पे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। बाकी किसी को अगर कोई वीडियो नहीं मिल रहा है स्पेसिफिकली मुझसे पूछ लेना, कमेंट में दे दूंगी। ऑल राइट गाइस, क्लास का टाइमिंग भी मुझे बता देना नीचे। I will see you guys tomorrow. Thank you so much, love you all, thanks for being so patient and सुनने के लिए इतना सारा। I love you, bye bye, take care.